हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है Magnet Brains hindi पर, जो कि आपका बहुत ही फेवरेट यूट्यूब चैनल है, मुझे ये पता है। और वो इसलिए क्योंकि आपको यहां पर कक्षा 6 से लेकर 12वीं तक जो कुछ पढ़ाया जाता है सभी पढ़ाया जाता है, और आपकी किताब का एक एक प्रश्न पढ़ाया जाता है, और वो भी पूरी तरह से फ्री पढ़ाया जाता है। मतलब आपको यहां पर जो भी आप पढ़ रहे हैं उसमें कोई भी सब्सक्रिप्शन प्लान देने की आवश्यकता नहीं है, आप पूरा फ्री पढ़िए। आपसे कोई ये बोलने वाला नहीं है कि आपको 2 या 3 वीडियो देखने के बाद पैसे देने हैं। पहली बात, हाँ, एक चीज का सब्सक्राइब आपको करना चाहिए जो कि आपका अपना चैनल है, जिससे आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहे और रेगुलर आप इन वीडियोस को देखते रहें। हम लोग बात कर रहे हैं अध्याय नंबर 15 कक्षा 11वीं का। अध्याय नंबर 15 है सांख्यिकी, और सांख्यिकी आप अपने जीवन में, अगर आप भविष्य में सांख्यिकी को नहीं देखे तो अंतिम बार पढ़ रहे हैं। इसमें मतलब कक्षा 12वीं में सांख्यिकी नहीं है, कॉलेज के जमाने में अगर आप जाएंगे तो वहां आपको जरूरत पड़ेगी। लेकिन शुरुआत करते हैं सांख्यिकी की प्रश्नावली 15.2 की। 15.2 में आपको जो प्रश्न मिलने वाले हैं उन प्रश्नों में आपको मिलेगा प्रसरण और मानक विचलन। मतलब प्रसरण और मानक विचलन अगर आप ध्यान से देखें तो हमने पिछले लेक्चर में देखा था प्रसरण कैसे निकालना है, मानक विचलन कैसे निकालना है, और उनके जितने भी प्रश्न हैं वो भी आपके सामने यहां पर वन बाय वन आने वाले हैं। कुछ उदाहरण भी अपन ने किए थे। चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस कहानी के बारे में। अध्याय 15, प्रश्नावली 15.2 और प्रश्न नंबर 1। तो प्रश्न नंबर 1 में 1 से 5 तक के बारे में लिखा हुआ है कि 1 से 5 तक सभी प्रश्नों में माध्य एवं प्रसरण ज्ञात कीजिए। माध्य और प्रसरण निकालने के लिए मतलब आपके ये बोला है कि 1 से लेके 5 तक सब में यही करना है, ठीक है। प्रश्नावली 15.2 पहला सवाल आपके सामने कुछ आंकड़े लिखे हैं। अब सबसे जरूरी बात है कि प्रसरण निकालने के लिए माध्य निकालना अति आवश्यक है। बिना मतलब बहुत सारी मतलब एक छोटा एक फॉर्मूला हमने आखिरी आखिरी में देखा था पिछले लेक्चर में, जहां आवश्यकता नहीं है अगर आप प्रसरण निकाल लो तो, लेकिन मतलब अगर आप प्रसरण निकालना चाहो तो आपको माध्य निकालने की आवश्यकता नहीं, लेकिन वो एक कैलकुलेटिव वे है, मतलब उसमें उस फॉर्मूले को याद रख पाना और उसको अप्लाई कर पाना हमेशा संभव नहीं है। इसीलिए हमको जो मेथड पता है हम उसी मेथड पर जाएंगे। प्रसरण और मानक विचलन निकालने के लिए आप पहले माध्य निकालते हैं, माध्य से प्रसरण निकलेगा, प्रसरण का वर्गमूल मानक विचलन आ जाएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है 6, 7, 10, 12, 13, 4, 8 और फिर से 12। तो इस तरह के आंकड़ों को आप कह सकते हैं कि यहां पर कोई वर्गीकृत आंकड़ा नहीं है। आंकड़े कैसे हैं? अवर्गीकृत है। तो मैं कह सकता हूं कि ये जो आंकड़ा है वो अवर्गीकृत है, कोई भी वर्ग बनाकर नहीं दिया कि एक जो आया है वो 3 बार आया है या 1 से 10 तक की संख्याएं 4 बार आई है। अवर्गीकृत आंकड़े हैं। और अवर्गीकृत आंकड़े में आपको सबसे पहले यह देखना होगा कि कुल संख्याएं कितनी हैं।
एन मतलब कुल संख्या है, लिख लो यार, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ ही है, बिल्कुल आठ है। अब उसके बाद आपसे पहले बोला है कि माध्य क्या है, तो माध्य बड़ा सिंपल तरीके से निकाला जाता है अवर्गीकृत आंकड़ों में। कैसे? सबसे पहले आपके सामने जितने भी एक्स आई दिए हैं उनका जोड़ करके एन से भाग दे दो। इन्हीं सभी को अपन एक्स आई बोलते हैं। ये सब क्या है सर? ये एक्स आई होते हैं, मतलब एक्स वन का मतलब छह, एक्स टू का मतलब सात, एक्स तीन का मतलब दस, इसीलिए इनको एक्स आई कह दिया जाता है। माध्य निकाल लेते हैं, है ना। तो माध्य का मतलब होगा मीन, जिसे आप एक्स बार से डिनोट कर सकते हैं, जो कि होगा छह प्लस सात प्लस दस प्लस बारह, ओके। उसके बाद तेरह, उसके बाद चार प्लस आठ प्लस बारह, और इसको आप भाग दे देंगे, कुल आंकड़े आपके पास आठ है, आठ से जोड़ना शुरू करते हैं। सात छह तेरह, तेरह और दस तेईस, तेईस और बारह बत्तीस, बत्तीस और तेरह, तेईस और बारह पैंतीस, पैंतीस और तेरह अड़तालीस, अड़तालीस चार बावन, बावन और आठ, बावन और आठ साठ, साठ और बारह बहत्तर। तो आपके सामने माध्य आ जाएगा 72 by eight which means nine. माध्य कितना आया? नौ। ठीक है, अभी हम निकालने जा रहे हैं प्रसरण। माध्य आ चुका ना, माध्य के बारे में चिंता कोई बात नहीं है, माध्य निकल चुका है बिल्कुल। तो चलिए अभी निकालने जाएंगे प्रसरण। अब प्रसरण कैसे निकलता है? तो प्रसरण का जो सूत्र है वो बड़ा सिंपल है। ऐसे केसेस में आप सीधा सीधा फॉर्मूला भी लगा सकते हैं, इसमें परेशानी किसी को नहीं होगी। फॉर्मूला ये होता है प्रसरण का, प्रसरण को सामान्यतः रो के वर्ग से निरूपित किया जाता है, और ये होता है जितना भी आपके सामने एक्स आई है उन सभी को आप माध्य से घटाकर वर्ग ले लीजिए और भाग दे दीजिए एन से। फॉर्मूला ऐसे ही, मतलब आप छह में से नौ को घटा के वर्ग लेंगे, सात में से नौ को घटा के वर्ग लेंगे, दस में से नौ को घटा के वर्ग लेंगे। तो यहां पर रो का जो वर्ग है वो हो जाना चाहिए छह माइनस नौ इसका वर्ग प्लस सात माइनस नौ का वर्ग प्लस दस माइनस नौ का वर्ग, उसके बाद बारह माइनस नौ का वर्ग, हाँ जी, उसके बाद तेरह माइनस नौ का वर्ग, ओके, और उसके बाद है चार माइनस नौ का वर्ग। यहां पर आंकड़ों को जमाने की आवश्यकता भी नहीं है। उसके बाद आठ माइनस नौ का वर्ग और फिर अगेन बारह माइनस नौ का वर्ग।
दो और ये भी वर्ग है ना, डिवाइड बाय एन, एन का मान आठ तो आठ। तो भाई साहब रो का वर्ग करो, ये छह माइनस तीन मतलब छह माइनस नौ तीन, माइनस तीन, माइनस तीन का वर्ग कहो या तीन का वर्ग कहो नौ के बराबर है। सात माइनस नौ दो, दो का वर्ग चार, प्लस दस माइनस नौ एक, एक का वर्ग एक, बारह माइनस नौ तीन, तीन का वर्ग फिर से नौ, तेरह माइनस नौ तो तेरह माइनस नौ हो गए कुल चार, चार का वर्ग सोलह, चार माइनस नौ माइनस पांच, माइनस पांच का वर्ग पच्चीस, आठ माइनस नौ एक, एक का वर्ग एक, और ये भी तीन, बारह माइनस नौ तीन, और कुल मिला के आठ। इनको जोड़ेंगे तो we will get 74 divide by eight. यही आपका प्रसरण है। चाहो तो आप इसे थोड़ा सा सरल कर सकते हो, सैंतीस बटा चार, ये आपका प्रसरण है। ठीक है, तो ये आपका एक आंसर तो ये था एक्स बार वाला, और दूसरा आंसर ये था। फिनिश। चलें फिर प्रश्न नंबर एक समाप्त, दूसरे की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर एक बिल्कुल सही, आखिरी अपना 74 आया, बाकी सब परफेक्ट है। प्रश्न नंबर दो, प्रथम एन प्राकृत संख्याएं। प्रथम एन प्राकृत संख्याओं में आपको क्या निकालना है? आपको निकालना है प्रसरण और माध्य। चलिए प्रथम एन प्राकृत संख्याओं के बारे में यदि अपन बात करें तो इनका जो एक्स आई है वो ऐसा लिखा जाएगा क्या कि ये तो एक है, उसके बाद दो है, फिर तीन है, फिर चार है, और ऐसे लेकर एन तक प्राकृत संख्याएं हैं, है ना। ये प्रसरण और माध्य हमको चाहिए। ठीक है, तो आ, आपको सबसे पहले चाहिए माध्य। तो माध्य आप निकालोगे कैसे? तो माध्य के लिए आपको पता है चूंकि कि माध्य का मतलब एक्स बार, और एक्स बार का मतलब आप एक में दो जोड़ दोगे, दो में तीन जोड़ दोगे, तीन में चार जोड़ दोगे, ऐसे लेकर एन तक की संख्याएं जोड़ दोगे और भाग दे दोगे एन से, है ना, कुल प्राकृत कुल संख्याएं। तो यहां से एक्स बार का मतलब हुआ एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार प्लस पांच प्लस एन। ये तो एक सूत्र होता है ना। क्या सूत्र होता है कि प्रथम एन प्राकृत संख्याओं का जो योग है वो एन गुणा एन प्लस एक divide by two divide by n होता है। एन से एन गया तो एक्स बार बराबर n plus one divide by two, ये आपका एक्स बार है, मतलब माध्य है, है ना। एक छोटा सा फॉर्मूला होता है यार, एक प्लस दो प्लस तीन ऐसे लेकर एन तक प्राकृत संख्याओं का योग एन गुणा एन प्लस एक बटा दो होता है। यहां पर एन एक प्राकृत संख्या है, है ना, इस बात को ध्यान रखना। डब्ल्यू लिखा गया उसका मतलब है नेचुरल नंबर है, वास्तव में तो एन है, एन मतलब प्राकृत संख्या। तो ये माध्य आया है। अब आपको ज्ञात करना है प्रसरण।
है ना, ये थोड़ा कैलकुलेटिव होगा, यहां पर ध्यान दीजिएगा प्रसरण कैसे निकालना है। चलिए प्रसरण पर बात करते हैं, that is variance, how to find out the variance और प्रसरण। तो देखो यार, एक छोटा सा फॉर्मूला है प्रसरण का कि आप ना कुल संख्याओं को इससे भाग दे दी, मतलब कुल संख्याओं का भाग देना है किसमें, इस कैलकुलेशन में। परंतु यहां पर xi पता नहीं है, xi तो अलग अलग है और साथ में माध्य भी दो चार पांच दस की जगह ऐसा लिखा आ रहा है। तो अब ये तो कैलकुलेशन थोड़ा परेशान करेगा, तो अगर परेशान करेगा तो चलिए शुरू करते हैं। n का मतलब कुल प्राकृत संख्या है, यहां पर n का मतलब क्या है, कैपिटल N का मतलब कुल प्राकृत संख्या है कितनी, n के बराबर है ना। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस सॉल्यूशन का जो कि आपको यहां पर दिया गया है या जो आपको निकालना है। प्रसरण का मतलब रो का वर्ग, ठीक है, सिग्मा एक बटा एन को तो मैं यहां लिख देता हूं, और सिग्मा एक्स आई के बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, माइनस एन गुणा एन प्लस एक बटा दो, और एन से एन कट गया तो एन प्लस एक बटा दो। देख लो माध्य यही ना, एन प्लस एक बटा दो, तो हमने एन प्लस एक बटा दो को यहां लिखा और इस पूरे का हमें करना होगा वर्ग। अब ये वर्ग कैसे करेंगे, तो a माइनस बी का वर्ग, a माइनस बी का वर्ग, तो प्रसरण कुछ इस तरह से आ जाएगा, एक बटा एन बराबर, देखना a का वर्ग मतलब कुछ ऐसा, सिग्मा तो अपन ने लगाया है भी बाहर, सिग्मा तो बाहर रहने दो, सिग्मा को अपन ने बाहर पटका कि भाई साहब आप थोड़ी देर बाहर रहो, और उसके बाद पहले तो एक्स आई का वर्ग प्लस एन प्लस एक डिवाइड बाय टू पूरे का वर्ग माइनस टू एक्स आई साथ में n plus one divide by two, ऐसा कुछ है ना। A माइनस बी का वर्ग अपन ने यहां पे लगाया है, जो फॉर्मूला है वो कैसा है, a माइनस बी का, कि a माइनस बी का वर्ग that should be equal to a का वर्ग प्लस बी का वर्ग माइनस टू ए बी। सो ये मिला रो का वर्ग। एक बटा एन, एन का मतलब तो प्राकृत संख्या है, कुल संख्याएं हैं, तो अपन ने यहां एन लिया है तो आप यहां पर भी एन लिख सकते हैं, इससे परेशानी की बात नहीं है। अब इस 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 रो को अपन मतलब इसे अंदर भेज सकते हैं ना, मतलब अपन ने क्या किया, सिग्मा चिन्ह को अंदर भेजा कि सिग्मा सबसे पहले एक्स आई का वर्ग, साथ में सिग्मा एन प्लस एक बटा दो इस पूरे का वर्ग माइनस, ये ये इससे गया माइनस सिग्मा एन प्लस एक गुणा एक्स आई।
क्या मैं सही हूं? हमने सिग्मा चिन्ह को अंदर भेजा है। अब देखो, पता है समस्या क्या है कि n और n प्लस एक, चूंकि n एक फिक्स संख्या है तो n प्लस एक भी फिक्स संख्या है, डिवाइड बाय टू एक फिक्स संख्या या अचर होगी, और अगर अचर होगी तो x बार भी अचर है, मतलब जो माध्य है वो फिक्स है, तो ये जो माध्य है ना वो बाहर आ सकता है। कुल मिला के बात ऐसी है कि इस प्रश्न में रो का जो मतलब है वो ऐसा भी हो जाएगा कि ये जो रो का वर्ग है वो कुछ ऐसा है, one by n sigma x का एक्स आई, ये तो जैसा है वैसा लिखा रहेगा, मतलब डेटा का जितना भी है वो जैसा लिखा है वैसा लिखा है, ये चीज बाहर उठ के आ सकती है। यहां पर ये n प्लस वन का जो वर्ग है वो आ जाएगा n plus one divide by two पूरे का वर्ग बाहर, क्योंकि ये एक अचर संख्या है और जब भी सिग्मा के बाहर कोई अचर संख्या होती है, यदि कोई ऐसी अचर संख्या सिग्मा के बाहर है सिग्मा के एक्स, तो ये के बाहर आ जाएगा, सिग्मा एक्स जहां के एक अचर है, मतलब ये सिग्मा पर फर्क नहीं पड़ता कि अचर संख्या कहां पर है, है ना, मतलब सिग्मा अचर संख्या के लिए नहीं होता, ऐसा समझ लो। तो उसे बाहर निकाल दिया। यहां पर क्या बचा, सिर्फ एक, तो आपने लगाया सिग्मा वन, कुछ नहीं था तो क्या था, वन था। यहां से भी n प्लस वन बाहर निकल जाएगा, तो n प्लस वन बाहर निकल जाएगा, तो यहां पर बचेगा सिग्मा एक्स आई। क्लियर है क्या? अब आपको दो चीजें निकालनी है, सिग्मा एक्स आई का वर्ग और सिग्मा एक्स आई। अगर ये दो चीजें पता है तो आपके सामने जो प्रसरण है वो क्लियर है, कैलकुलेशंस करना होगा और कुछ नहीं। तो देखो अभी मैं दिखाता हूं जादू। जादू कैसे, वो कुछ ऐसे, रो का वर्ग मतलब प्रसरण एक बटा एन बड़ा सा सिग्मा एक्स आई का वर्ग plus n plus one divide by two पूरे का वर्ग, साथ में sigma one minus n plus one साथ में सिग्मा एक्स आई। अच्छा, एक्स आई का मतलब क्या है? एक्स आई का मतलब है पहली प्राक, एन प्राकृत संख्याएं। तो यदि आपसे बोले कि पहली एन प्राकृत संख्याओं का योग कितना है, तो आप इसे इस तरह से निरूपित कर सकते हो ना कि आपने सारी एक्स आई का जोड़ किया है, और यहां पर कहा जा सकता है कि सारी एक्स आई का जोड़ वास्तव में एन गुणा n plus one divide by two है। तो ये चीज वहां उठा के रख देंगे। साथ ही साथ इनके वर्गों का योग कितना होता है, वर्गों का योग लिखने का मतलब है आपने n तक की प्राकृत संख्याओं के वर्गों का योग कर दिया, जिसका साफ साफ मतलब है xi का वर्ग, which means sigma xi का वर्ग बराबर n गुणा n प्लस वन साथ में two n plus one divide by six. ये फॉर्मूले है ना। पहली n प्राकृत संख्याओं के वर्गों का योग ये होता है, पहली n प्राकृत संख्याओं के का योग ये होता है, तो बस वहां पर रख दो जहां जहां कुछ है। और सिग्मा एक का मतलब क्या होगा? सिग्मा एक का मतलब है कि एक का आपने जोड़ किया है कितनी बार, n बार, तो n आ जाएगा एक प्लस एक प्लस एक प्लस एक, है ना। सो ये तीन चीजें आपको लगानी है, पहला ये वाला, दूसरा ये फॉर्मूला और तीसरा ये फॉर्मूला। सो चलिए शुरू करते हैं। रो का वर्ग एक बटा एन, यहां पर n, n plus one, two n plus one divide by six, साथ में n plus one का वर्ग बाय टू का वर्ग, और इसका मतलब यहां पर n हो जाएगा, और साथ ही साथ माइनस एन प्लस वन और यहां पर भी n plus one divide by two और साथ में एक और n हो जाएगा। यही था ना, ठीक है, है ना। सिग्मा एक्स आई के मतलब n गुणा n प्लस वन बटा दो, इसकी जगह n गुणा n प्लस वन गुणा दो एन प्लस एक बटा छह। अब आपको क्या करना है, यहां से n बाहर निकल सकता है, यहां से n बाहर निकल सकता है और यहां से n बाहर निकल सकता है। साथ ही साथ यहां पे n प्लस वन बाहर निकल सकता है, यहां से भी दो एन प्लस वन है तो एक बाहर चला जाएगा, और यहां पर भी दो एन प्लस वन है तो बाहर चला जाएगा। तो प्रसरण को थोड़ा सा सिंपल करना है, तो क्या ऐसा हो जाएगा कि आपने अंश में से n गुणा n प्लस वन बाहर निकाल लिया और ये n तो यहां था ही, साथ ही साथ देखो यहां छह है, यहां दो का वर्ग चार हो जाएगा और यहां दो है। अब दो को भी बाहर निकाल सकते हैं, तो आपने यहां से दो को भी बाहर निकाल लिया। यहां से n और n प्लस वन गया तो two n plus one divide by three, यहां से n चला गया, n प्लस वन चला गया एक बार, तो ये बचा n plus one divide by two minus सिर्फ और सिर्फ n plus one divide by two. ओह, ये तो सही है, ये दोनों आपस में कैंसिल, वैसे ही कैंसिल हो रहे थे, तो यहां पर बचा ये इससे गया, तो रो का जो वर्ग है देखो n n से गया, n गुणा n प्लस वन मतलब n प्लस वन गुणा दो एन प्लस एक बटा छह, क्योंकि ये दो या छह हो जाएंगे और ये आपस में गुणा, बाकी तो दोनों आपस में फिनिश हो गए। तो अच्छा फिनिश नहीं, रुको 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 रुको, थोड़ा सा हम लोगों ने यहां पर मिस्टेक की है। जब यहां से दो कॉमन चले गए तो यहां दो बचेंगे क्यों, है ना, यहां से दो बाहर निकल गए तो ये दो नहीं बचेंगे, अब ये दोनों आपस में कैंसिल नहीं होंगे। यहां से n और n तो कैंसिल हो जाएगा, n plus one divide by two बाहर है और यहां पर two n plus one divide by three minus, देखो n प्लस वन बटा दो में से n प्लस वन चले गए तो माइनस के n प्लस वन बटा दो बचे, अब इसे सरल करो तो करो, वरना इतना लिखोगे तो भी आंसर आपका सही है। चाहो तो सरल कर लो कि यहां तो n plus one divide by two और लघुत्तम लेंगे तो ये यहां गुणा हो जाएगा तो दो दूनी चार प्लस दो, तो चार एन प्लस दो माइनस तीन का यहां गुणा किया तो तीन एन माइनस तीन और यहां पर लघुत्तम लेके छह आ जाएगा। तो चार एन में से तीन एन गया तो एन, दो एन में से तीन गया तो माइनस एन। सो फाइनली आपके सामने जो प्रसरण आना चाहिए वो है एन प्लस एक डिवाइड बाय टू, देख लो यार, है ना, कितना रो का जो वर्ग है वो है एन प्लस एक डिवाइड बाय टू और उसके बाद n minus one. So n plus one और एन माइनस वन तो हो जाएगा ए का वर्ग माइनस बी का वर्ग, मतलब एन का वर्ग माइनस एक और साथ ही साथ डिवाइड बाय टू, ये आपका प्रसरण है जो कि आपका फाइनल आंसर है। यहां पर कौन सा सूत्र लगा, ए प्लस बी गुणा ए माइनस बी बराबर ए का वर्ग माइनस बी का वर्ग, ये सूत्र आपने यहां लगा दिया। तो ये आपका प्रसरण है, थोड़ा कैलकुलेटिव है, मतलब यहां पर n की जगह 10 या 20 दिया होता तो आई थिंक ये सवाल थोड़ा सरल होता, लेकिन यहां n की जगह आपको सिर्फ मतलब n ही दिया है, कोई संख्या नहीं दी है कि 10 है कि 20 है कि 50 है। हजार होता, 10,000 होता तो भी अपन हिम्मत करते कि चलो ठीक है, लेकिन यहां पर भी हम हिम्मत कर सकते हैं। सो, चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न ये समाप्त हुआ, उम्मीद है आपको ये भी समझ में आया होगा। प्रश्न नंबर दो, प्रश्न नंबर तीन की तरफ बढ़ा जाए। तीन के प्रथम दस गुणज, इनका आपको माध्य और प्रसरण निकालना है। तो तीन के प्रथम दस गुणज का मतलब है, अगर आप इसके एक्स आई लिखेंगे, मतलब तीन के प्रथम दस गुणज कौन कौन से हैं, तो पहला तो तीन, मतलब वो संख्या है जो तीन के पहाड़े में आती है, उन्हें गुणज कहा जाता है। और ये हुए तीस, हो गए टोटल दस, है ना। तो काउंट कर सकते हो, एक दो तीन, तीन छह नौ और दस, ठीक है। तीन से लेकर दस तक इन संख्याओं को आपका माध्य और प्रसरण निकालना है। तो यहां पर सबसे पहली बात कि n का मान कितना होगा, तो प्रथम दस गुणज बोला है तो n का मान तो दस होना चाहिए। और दूसरी बात अपन निकालने जा रहे हैं माध्य। यह आंकड़ा कैसा है, अवर्गीकृत है ना, अवर्गीकृत है। यहां पर अभी तक वर्ग बना के नहीं मिला है हमें कुछ, है ना, टेबल लेबल बना के डेटा नहीं दिया हुआ है। माध्य एक्स बार के रूप में जो कि होता है सारे एक्स आई का आप योग करके एन से भाग दे दीजिए। तो माध्य का मतलब है एक्स आई का योग मतलब तीन प्लस छह प्लस नौ प्लस बारह प्लस ऐसे लेकर 30 डिवाइड बाय एन का मतलब 10। अब ये योग कैसे निकालें, तो सब में से 3 को बाहर निकाल लो। सब में से अगर 3 को बाहर निकाल लिया तो आपने 3 को कॉमन निकाला तो 1 प्लस 2 प्लस 3 ऐसे लेकर आपके सामने यहां 10 बच जाएगा, डिवाइड बाय 10। अब 1 प्लस 2 प्लस 3 ऐसे 10 तक का मतलब है पहली n प्राकृत संख्याओं के योग का सूत्र सीधा सीधा लगा सकते हो। वो कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा n में n प्लस एक जोड़ के भाग दे दो 2 से। तो अगर यहां n की जगह 10 रखा जाए तो मतलब क्या है, 1 प्लस 2 प्लस 3 ऐसे लेकर कहां तक, 10 तक। तो यहां पर मिलेगा 10 गुणा ग्यारह बटा दो, दैट मीन्स 55। तो इसकी जगह 55, एक्स बार का सीधा सीधा मतलब है, मतलब माध्य का सीधा सीधा मतलब है 55 गुणा 3 बटा 10, कितना 55 इंटू थ्री डिवाइड बाय 10। ऐसा क्यों? क्योंकि ये संख्या 55 है, है ना, इसका योग कितना होता है 55। तो क्या कर सकते हैं, कटेगा कुछ क्या, 5 से ये कट जाएगा, तो एक्स बार का मतलब है 11 गुणा 3 डिवाइड बाय 2, मतलब माध्य जो है वो पंद्रह दशमलव तैंतीस हो जाएगा ना, तो 33 का मतलब 16.5। माध्य कितना आया 16.5। थोड़ा सा माध्य कैलकुलेटिव है यहां पर, माध्य जो है वो कैलकुलेटिव है। तो अगर माध्य कैलकुलेटिव है तो क्या कर सकते हैं हम, कुछ भी नहीं कर सकते, हमें इसको निकालना ही पड़ेगा जो भी है। क्लियर है क्या? आपका जो माध्य इस केस में है वो कैलकुलेटिव है, आप इसको वेरीफाई भी कर सकते हैं, मतलब अभी अपन आगे इसको कैलकुलेट जरूर करेंगे। हमें माध्य पता चला, पता चला, अब हमें प्रसरण निकालना है, आगे यही बोला है। तो प्रसरण निकालने के लिए आप हर डेटा में से एक्स आई में से एफ आई को घटाने या एक्स आई में से अगली स्टेप में X I minus X bar करेंगे। यहां एफ आई तो दिया नहीं है। प्रसरण का मतलब क्या है, हर डेटा में से माध्य को घटा के उसका वर्ग करने के बाद आपको योग करना है, ठीक है। तो यहां पर एक्स आई का मतलब 3 है, 3 6 9 12 15 18 21 24 27 और 30। और यहां पर अगर आप माध्य, माध्य का मतलब कितना है, एक्स आई में से आपको घटाना है 16.5।
तो तीन में से सोलह दशमलव पांच गए तो आपके पास मिला तेरह दशमलव पांच, लेकिन चिन्ह इसका ऋणात्मक है। हाँ जी, छह में से गए तीन दशमलव पांच या सोलह दशमलव पांच तो माइनस दस दशमलव पांच, फिर माइनस आपको मिलना चाहिए सात दशमलव पांच, फिर माइनस मिलेगा चार दशमलव पांच, फिर माइनस एक दशमलव पांच, फिर दो दशमलव पांच, अठारह में सोलह दशमलव पांच घटा के देख लो, इक्कीस में से गए तो पांच दशमलव पांच, फिर मिलेगा आठ दशमलव पांच, फिर सत्ताईस में से गए तो ग्यारह दशमलव पांच, और फिर यहां गए तो तेरह दशमलव पांच। सो फाइनली हमारे सामने ये फिगर बनते हुए आ रहा है। अब यार इसका वर्ग करना है वास्तव में, ठीक है, तो ऐसी संख्याओं का वर्ग करने से अच्छा है आप इसको भिन्न के रूप में बदल दो। भिन्न के रूप में बदलोगे तो शायद आपको ज्यादा सहूलियत होगी, है ना। अगर इसे भिन्न के रूप में बदलोगे तो ज्यादा सहूलियत होगी वर्ग करने में, प्रसरण में वर्ग करना पड़ेगा इस डेटा का। अगर माध्य विचलन निकालते तो इसका धनात्मक मान लेना होता है, ऋणात्मक को धनात्मक करके जोड़ दो। प्रसरण में क्या करना होता है, सभी को वर्ग करके जोड़ना होता है। तो अगर सभी को वर्ग करके जोड़ा जाए, है ना, तो तेरह दशमलव या माइनस तेरह दशमलव पांच या तेरह दशमलव पांच का वर्ग नहीं पता, इसीलिए मैं इसे लिख सकता हूं कि यह सत्ताईस बटा दो है। ये आ, दस और ग्यारह, दस इक्कीस, तो ये इक्कीस बटा दो आ जाएगा। सात दूनी चौदह और एक पंद्रह, तो ये पंद्रह बटा दो आ जाएगा, और ये नौ बटा दो आ जाएगा। छह छह का अंतर लेते जाओ और कुछ नहीं है, तीन बटा दो, और उसके बाद इसे करोगे तो पांच बटा दो आ जाएगा। ये सब ऋणात्मक है ना, ये सारे के सारे चिन्ह ऋणात्मक है। इसके बाद ये आ जाएगा पांच मतलब ग्यारह दशमलव दो, ये आ जाएगा सत्रह दश सत्रह बटा दो, ये मिलेगा इक्कीस बटा दो, इक्कीस बटा दो है ना, नहीं ग्यारह दूना बाईस और एक तेईस, तेईस बटा दो, ट्वेंटी थ्री बाई टू, और ये मिलेगा, क्लियर है ना, ठीक है, एक्स आई में से गए मतलब तीस में से गए सोलह तो फोर्टीन, बिल्कुल सही है, ये मिलेगा अगेन सत्ताईस बटा दो। तो आप इनका वर्ग कर सकते हैं, वो आसान है। यहां पर एक्स आई बटा एक्स बार का अगर वर्ग किया जाए तो सत्ताईस बटा दो का वर्ग मतलब सत्ताईस का वर्ग, ये क्या होगा निकालेंगे, लेकिन डिवाइड में फोर आ जाएगा, ठीक है। यहां इक्कीस का वर्ग आ जाएगा, इक्कीस का वर्ग क्या होगा नहीं पता, लेकिन डिवाइड में फोर आ जाएगा। पंद्रह का वर्ग अभी नहीं निकाल रहा मैं, क्या आएगा, डिवाइड बाय फोर आ जाएगा, बिल्कुल। यहां पर नौ का वर्ग हो जाएगा, हो जाएगा डिवाइड बाय फोर, ठीक है। और उसके बाद तीन का वर्ग, तो तीन का वर्ग भी डिवाइड बाय फोर। मैं आपको यहां कैलकुलेशंस की कुछ टेक्निक बताने की कोशिश कर रहा हूं, आपको सारे वर्ग नहीं निकालने पड़ेंगे इनमें से। उसके बाद ये पांच बटा दो आएगा, पांच बटा दो आएगा, यहां पर कैलकुलेशन करना पड़ेगा, तो पांच का वर्ग बटा दो, ठीक है।
करेंगे। पांच का वर्ग बटा दो का वर्ग मतलब चार, ग्यारह का वर्ग बटा चार, सत्रह का वर्ग बटा चार और उसके बाद तेईस का वर्ग बटा चार और सत्ताईस का वर्ग बटा चार, ऐसा ही कुछ। तो अब इनको जोड़ने जाएंगे हम, किनको, ये जितना भी एक्स आई एफ आई आ रहा है इनका जोड़ करना है। आखिरी वाले का प्रसरण के लिए ये काफी आवश्यक है। तो देखो यार, मैं आपको कुछ कुछ चीजें बता रहा हूं, ये जो है ना इनको आप एक साथ लिख सकते हो क्या? डिवाइड बाय फोर तो सब में आया, सबके हर में चार आया है, इन सभी को एक साथ लिख सकते हैं, लिख सकते हैं। तो आपने 27 का वर्ग यहां लिखा, प्लस 21 का वर्ग लिखा, प्लस 15 का वर्ग लिखा, उसके बाद 9 का वर्ग और उसके बाद 3 का वर्ग, और इसे भाग दे दिया 4 से, प्लस प्लस बाकी वाला अलग लिख दो, 5 11 17 23 और 27। तो 5 का वर्ग प्लस 11 का वर्ग, 17 का वर्ग, ओके, उसके बाद 23 का वर्ग और फिर 27 का वर्ग। ये वाला बाद वाला कैलकुलेशन आपको करना पड़ेगा। पहले वाले में आप क्या कीजिए, पहले वाले में सब में से तीन का वर्ग कॉमन निकाल दीजिए, थोड़ा कैलकुलेशन वहां सिंपल हो जाएगा। तो अगर पहले वाले में से सब में से तीन का वर्ग कॉमन निकाल ले तो यहां तो चार आ जाएगा। सत्ताईस में से तीन का वर्ग गया तो सत्ताईस में से गए नौ, मतलब सत्ताईस में से तीन गए तो नौ बचे। यहां आ जाएगा नौ का वर्ग मतलब इक्यासी, यहां आ जाएगा सात का वर्ग मतलब उनचास, पांच का वर्ग पच्चीस, यहां पर तीन का वर्ग बचेगा और यहां बचेगा एक। क्या किया, सब दूर से तीन का वर्ग बाहर निकाल लिया तो यहां पर नौ का वर्ग, सात का वर्ग, पांच का वर्ग, तीन का वर्ग और एक का वर्ग। प्लस आगे वाला कैलकुलेशन करना पड़ेगा, इसके लिए हमारे पास कोई दूसरा रास्ता नहीं है। तो देखिए 25, 5 का वर्ग, 11 का वर्ग 121, 17 का वर्ग 289, 23 का वर्ग 529 और उसके बाद ये 729 डिवाइड बाय फोर। तो चार तो सब में है, भाग में कोई दिक्कत नहीं है। तो अब ये कैलकुलेशंस करना है आपको प्रसरण निकालने के लिए। तीन का वर्ग तो नौ, नौ बटा चार, और ये कितना आ जाएगा यार, जोड़ के देखो, एक और उनचास पचास, पचास और उसके बाद नौ और इक्यासी नब्बे, तो पचास और नब्बे मिला के एक सौ चालीस, बच गए पच्चीस, पच्चीस एक सौ पैंसठ, तो वन सिक्सटी फाइव प्लस पच्चीस एक सौ इक्कीस two eighty nine five seven five twenty seven और सेवन ट्वेंटी नाइन। ये कैसा होगा आप देखो फटाफट।
पांच और एक छह, छह और नौ, पांच और एक छह, छह और नौ पंद्रह, पंद्रह और नौ चौबीस, चौबीस और नौ तैंतीस, तो थर्टी थ्री तो आपको यहां पर मिलेंगे तीन हासिल के साथ। दो और दो चार, चार और आठ बारह, बारह और दो चौदह, ठीक है, चौदह और दो सोलह, सोलह और तीन उन्नीस, हासिल एक, एक और दो तीन, तीन और पांच आठ, आठ और सात पंद्रह, पंद्रह और एक जो बचा था वो सोलह, डिवाइड बाय फोर, ठीक है। तो अब इसे कैलकुलेशन करना ही पड़ेगा, हमारे हाथ में और कुछ भी नहीं है। तो सोलह पंज नौ पंजे पैंतालीस, हासिल चार, नौ छंकी चौवन और चार अट्ठावन, हासिल पांच, नौ एकम नौ और पांच फोर्टीन। उसके अलावा सोलह तिरानवे डिवाइड बाय फोर, ये तो अभी सिर्फ ये वाला योग आया है। इसे जोड़ोगे तो कितना आएगा, यहां तो मिल जाएगा आठ, पांच और तीन आठ, ठीक है, आठ और नौ सत्रह, हासिल एक, चार और छह दस और एक ग्यारह, हासिल फिर एक, दो और एक तीन, दो और दो तीन, मतलब दो, एक और एक दो और एक हासिल वाला तीन, डिवाइड बाय फोर। तो ये चार से भाग जा सकता है क्या? नहीं जा सकता, क्योंकि चार से भाग जाएगा ना तो यहाँ अस्सी होना चाहिए था, तब जाके चार से भाग जाता। अगर अंतिम की दो संख्याओं में चार से भाग जाएगा तो पूरी संख्या में चार से भाग जा सकता है। सो प्रसरण निकालने का तरीका क्या है? प्रसरण निकालने का तरीका मैं लिख सकता हूं, चूंकि जो प्रसरण आना चाहिए वो मिलेगा रो का वर्ग, जितना भी आपने x i minus x bar का वर्ग निकाला है उसे भाग दे दीजिए किससे, एन से। तो वो उधर कितना मिला x i minus x bar का इकतीस अठहत्तर डिवाइड बाय फोर, तो अपन ने लिखा इकतीस अठहत्तर डिवाइड बाय फोर, साथ में दस और आ गया। अब अगर इसको सिंपल करना हो तो करो, नहीं तो रहने दो, that is your final answer. बस ये प्रसरण है, दो से कटेगा, काट सकते हो, इससे ज्यादा कुछ कैंसलेशन नहीं होगा। चलिए फटाफट एक बार डेटा देख लेते हैं, अपन ने कुछ गलती तो नहीं की है, मतलब एक बार चेक करना तो बनता है यार प्रश्न में, जरूरी क्यों है क्योंकि कई बार ऐसी मिस्टेक हो जाती है छोटी मोटी कैलकुलेशंस। सो तीन में से ये गया तो माइनस तेरह, माइनस दस, माइनस नौ मतलब सात, ये मिला के हो जाते हैं बारह और ये मिला के हो जाते हैं अठारह और दो हो गए बीस, तो ये बीस दशमलव पाँच होना चाहिए। सोलह दशमलव पाँच में से अगर इसे हटाओगे तो यहाँ पर ये एक दशमलव पाँच आना चाहिए था, तो फिर तो ये भी गलत हो जाएगा। ये इक्कीस दशमलव पाँच जाएगा तो ये चार तीन दशमलव पाँच बचना चाहिए, क्योंकि यह चार दशमलव पाँच, सोलह में से इक्कीस में सोलह जाता है तो पाँच बचते हैं, दशमलव पाँच और गया तो चार दशमलव पाँच, मतलब यहाँ पर दो छोटी छोटी गलतियां ऐसी पकड़ में आई है। और देख लेते हैं, ये एक दशमलव पाँच और ये दो तीन, ये तीन दस चार दशमलव पाँच, चौबीस में से गए सोलह तो आठ बचे, तो यहां पर भी आठ दशमलव पांच की जगह आपके सामने आ जाना चाहिए।
चौबीस में से अगर सोलह गए तो आठ बचते हैं, लेकिन दशमलव पांच अगर जाएगा तो यहां पर आठ की जगह सात दशमलव पांच बचेगा। सत्ताईस में से सोलह जाते तो ग्यारह दशमलव पांच, ये तो पूरी एंट्रीज गलत हो गई। ग्यारह दशमलव पांच, ग्यारह दशमलव पांच, नहीं ग्यारह नहीं दस दशमलव पांच। और तीस में से अगर सोलह गए तो तीस में से सोलह जाने पे फोर्टीन बचते हैं, तो ये थर्टीन पॉइंट फाइव, मतलब ये तो चलो ठीक है। तो ये चार एंट्रीज थोड़ी चेंज होगी, चेंज होगी तो यहां पर क्या हो जाएगा, यहां पर, यहां पर और यहां पर, यहां पर, इन चार जगहों पर चीजें बदलेगी। क्या क्या बदलेगी, एक दशमलव पांच का मतलब तीन बटा दो, चार दशमलव पांच का मतलब नौ बटा दो, सात दशमलव पांच का मतलब पंद्रह बटा दो, दस दशमलव पांच का मतलब ग्यारह बटा दो। मतलब ये तो ऊपर वाली एंट्री आ गई यार, ये एंट्री तो ऊपर वाली फिर से आ गई ना। देखो तीन बटा तीन दशमलव तीन बटा दो, नौ बटा दो, पंद्रह बटा दो, इक्कीस बटा दो, मतलब इनका और इनका वर्ग तो समान है, तो हमें कैलकुलेशन से थोड़ा सा आजादी और मिल जाएगी। तीन का वर्ग, नौ का वर्ग, पंद्रह का वर्ग और यहां पर पंद्रह नहीं, इसके बाद इक्कीस आ जाएगा, ये आ जाएगा इक्कीस का वर्ग। तो that means ये वाला कैलकुलेशन डबल हो जाएगा, आपको इसको लिखने की आवश्यकता नहीं है। थोड़ा सा कैलकुलेशन देखो, ये तीन का वर्ग, चार का वर्ग, तीन, नौ का वर्ग, पंद्रह का वर्ग, इक्कीस का वर्ग, सत्ताईस का वर्ग सेम ही तो है, तो हम इसे डबल कर सकते हैं। क्या लिख सकते हैं कि वो तो डबल कैलकुलेशन हो गया, multiply by two, multiply by two, तो ये पूरी चीज हटेगी और यहां पर सिर्फ और सिर्फ आपके सामने, अच्छा वो जो कैलकुलेशन था उसको अपन यूज कर सकते हैं ना, कि ये तो आया था fourteen, fourteen eighty five, fourteen eighty five divide by two हो जाएगा। सो बेसिकली यहां पर थोड़ा सा जो कैलकुलेशन है उसके परिवर्तित होने से आपके सामने सब कुछ इतना आया, मतलब ये वाली चीजें बदली है और कुछ नहीं बदला यहां पर। ये बाद वाला जो कैलकुलेशन था ना वो डबल हो जाएगा और कुछ नहीं होगा। ये चीज यहां से हटेगी, ये हटेगी, ये हटेगी और यहां डिवाइड फोर की जगह डिवाइड बाय टू हो जाएगा, बस और कुछ नहीं, क्योंकि चार से दो कट जाएगा, बाकी सब कुछ क्लियर है। ऐसा कुछ कुछ मल्टीप्लाइड बाय टू कर देंगे हम, क्योंकि ये पूरा का पूरा डबल है। बस इतनी सी बात है, बाकी आंसर जो है वो सेम है। चौदह पिचासी बटा दो, तो यहां पर आंसर में आप लिख देंगे चौदह पिचासी बटा दो, मतलब इसकी जगह यहां पर आ जाना चाहिए फोर्टीन एटी फाइव बाय टू। तो इसे थोड़ा सा हटाना पड़ेगा, ठीक है, इसे हटाया और फिर इसे हटाया, दैट्स इट. बाकी कैलकुलेशन सही है, बाकी चिंता की कोई बात नहीं है। ये हुआ 1485, तो 1485 डिवाइड बाय टू और यहां पर भी 1485 डिवाइड बाय 40 की जगह 20, 40 की जगह 20 और कुछ नहीं, ऐसा कुछ।
सो फाइनल आंसर यहां पर आपके सामने ये है। थोड़ा सा अपन ने रिदम गलत पकड़ी थी, पता है कहां पर? यहां पर। जैसे ही हमने यहां पर रिदम गलत पकड़ी, कैलकुलेशन में थोड़ा सा अपन इधर उधर हुए, क्योंकि मैंने क्या किया था कैलकुलेशन करते समय मुझे दिख रहा था कि इन दोनों के बीच तीन का अंतर है तो इनके डिवीजन में छह छह का अंतर होगा। देखो 27 से 21 छह का अंतर, यहां छह का अंतर, यहां छह का अंतर। तो बेसिकली मैंने यहां जब 2.5 लिखा तो उसके बाद मैंने सीधा 5.5 लिखा, मतलब कैलकुलेशन ना करते हुए एक रिदम में चलता गया और वो गलती एक के बाद एक, एक के बाद एक के होती गई। और ऐसा टेबल बनाते समय बहुत होगा, प्लीज बी केयरफुल। यहां पर आपका कोई भी साथ नहीं देगा सिवाय टेबल के, और ये टेबल आपके लिए काफी उपयोगी है। इसी टेबल में कैलकुलेशन अगर गलत होगा तो सारा कैलकुलेशन आपका गलत हो सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर चार। अब यहां पर जो आंकड़े दिए हैं वो वर्गीकृत हैं, मतलब छह दो बार आया है तो छह वाली संख्या का वर्ग बना दिया है, दस का चार में ये भी। तो बेसिकली आपके सामने जो आंकड़े हैं वो वर्गीकृत हैं। निकालना वही माध्य और प्रसरण है, पर आंकड़े कैसे हैं? वर्गीकृत हैं, पहली बात। और वर्गीकृत आंकड़ों के साथ साथ कौन सा बंटन है? ये सतत नहीं है। छह के बाद दस, दस के बाद चौदह, तो ये असतत बारंबारिता बंटन है। अब ऐसे बंटन में आपको सबसे पहले माध्य कैसे याद आता है वो देखो। तो माध्य के केस में जब हम माध्य निकालते हैं इस केस में, तो आपको याद होगा कि जब असतत बारंबारिता बंटन है तो हर एक्स आई को उसके एफ आई से गुणा करना पड़ता है और भाग किससे देना पड़ता है? एन से। एन कैसे निकलता है? तो एन निकलता है सारे एफ आई का योग। क्लियर है क्या? तो हमें यहां टेबल बनानी पड़ेगी, उस टेबल में एफ आई का योग निकालेंगे, फिर एक्स आई को एफ आई से गुणा करेंगे, उसका योग निकाल के भाग देंगे, माध्य निकलेगा, फिर माध्य के साथ एक्स आई को घटाएंगे, विचलन निकलता जाएगा, या यूं समझ लीजिए कि प्रसरण के लिए वो आवश्यक है। तो यहां पर टेबल लंबी चौड़ी बनेगी। तो छह दस, ठीक है, उसके बाद ये कहानी थर्टी तक जानी चाहिए। तो let's start the table with X I and F I. तो छह है, ठीक है, उसके बाद दस है, चौदह है, अठारह है, और क्या है, चौबीस अट्ठाईस है, फिर चौबीस भी है और अट्ठाईस भी है और तीस भी है। अगेन आपको x का जोड़ नहीं करना है, आपको इसके f का जोड़ करना है। दो चार सात बारह आठ चार तीन, दो चार सात बारह आठ चार तीन।
चलिए यार कैलकुलेशन करें फटाफट फटाफट, और आगे का कैलकुलेशन देखा जाए यहां से। सबसे पहली बात आपको जो कैलकुलेशन में यहां देखनी है कि सारे एफ आई का योग कितना है, क्योंकि यह भी आवश्यक है कि सारी फ्रीक्वेंसी का जोड़ कितना है, ये माध्य निकालने के लिए आवश्यक है। एन का मान यहीं से निकलेगा, प्रसरण और माध्य दोनों में एन की आवश्यकता है। दो चार छह, छह और सात तेरह, तेरह और बारह पच्चीस, पच्चीस और आठ तैतीस, तैतीस चार सैंतीस, सैंतीस और तीन चालीस। तो पहली बात, आपने जिसे एन माना है वो चालीस के बराबर आया। ओके, अब दूसरा केस, इसके बाद आपको हर xi को fi से गुणा करना पड़ेगा, इस xi को fi से गुणा करना पड़ेगा। छह का दो में गुणा किया तो बारह, दस का चार में गुणा किया तो चालीस, चौदह का सात में गुणा किया तो सात चौक अट्ठाईस, ठीक है, बचे दो, सात एकम सात और दो नौ, अठारह दूना छत्तीस हासिल छह, या अठारह छत्तीस तीन हासिल लिखा छह हासिल आए तीन, और अठारह एकम अठारह और तीन इक्कीस, परफेक्ट है। चौबीस का आठ में गुणा किया तो पच्चीस का आठ में गुणा करने पर दो सौ आता है, एक कम कर दो मतलब आठ कम कर दो तो वन नाइनटी टू। फिर चौबीस का अट्ठाईस का चार में गुणा किया, पच्चीस का चार में गुणा करने पे सौ आता है, तीन का चार में गुणा करने पे बारह आता है, और पच्चीस तीन अट्ठाईस होता है तो यह आ जाएगा एक सौ बारह, और तीस का तीन में गुणा करने पर नौ आता है। और हमें इसकी आवश्यकता भी है कि हमने जो एफ आई एक्स आई निकाला है उसका योग कितना है, वो क्यों? क्योंकि इससे माध्य निकल जाएगा। तो करते हैं शुरू कैलकुलेशंस। दो आठ दस, दस छह सोलह, सोलह और दो अठारह, अठारह और दो बीस, बचे दो, एक और चार पांच, पांच और नौ चौदह, चौदह और एक पंद्रह, पंद्रह और नौ चौबीस, पच्चीस, पच्चीस और नौ चौंतीस, चौंतीस और दो जो बचे थे छत्तीस, बचे तीन, दो तीन चार, चार और एक पांच और तीन सात, तो सात सौ साठ आपके सामने यहां से बन रहा है एक्स आई एफ आई का योग। तो अगर आप माध्य निकालने की सोच रहे हैं इतने से भाग से तो निकल जाएगा, और माध्य निकाले बिना आगे भी नहीं बढ़ा जा सकता। माध्य विच मीन्स एक्स बार, जितना भी एफ आई एक्स आई आपने निकाला है उसका आपको भाग देना पड़ेगा एफ आई के योग में, जो कि है 760 डिवाइड बाय 40। 40 से 40 गया और ये 19 आता है, है ना। 4 से काटोगे तो 4 का 20 में गुणा 80, एक कम कर दो तो 19।
चलिए सो, यहां से ये चीजें भी निकल गई। अभी क्या निकालना है, तो अभी हमें हर एक्स आई में से माध्य को घटाना है। माध्य किसके बराबर था? माध्य यहां पर 19 के बराबर है। चाहो तो ये किताब में लिख देना या प्रश्न में लिख देना। 6 में से 19 गए, अभी अपन बड़े आराम आराम से कैलकुलेशन करेंगे। 6 में से 19 गए तो माइनस के 13, 10 में से 19 गए तो माइनस के 9, 14 में से 19 गए तो माइनस के 5, 18 में से 19 गए तो 1, 24 में से 19 गए तो 5, 28 में से 19 गए तो 9, 30 में से 19 गए तो 11। ठीक है क्या? वेरीफाई कर लो क्या हमने सही कैलकुलेशन किया है और डेटा भी हमारे सामने सही था क्या? अगर सही था उसके बाद हम इसका वर्ग करेंगे, मतलब x i minus x bar का जो आपने योग निकाला है, मतलब जो कैलकुलेशन किया है इस टेबल में, इसका वर्ग कर दो। 13 का वर्ग 169, 9 का वर्ग 89, 81, 5 का वर्ग 25, 1 का वर्ग 1, ये 25, ये 89 और ये 11 का 121। वर्ग ठीक है। अब इन्हें जोड़ दो यार। आखिरी टेबल में क्या करना है, इन सभी का जोड़ना है सिग्मा। अच्छा अच्छा, अभी तो एक समस्या और भी है, इसको जोड़ने से कुछ थोड़ी ना होगा। उसके बाद एफ आई का गुणा भी उसमें करना होगा, इसमें आपको एफ आई का गुणा भी करना होगा प्रसरण निकालने के लिए। तो एफ आई का गुणा किया किसमें, X I minus x bar के वर्ग में। सो इस 169 में आपको 2 का गुणा करना है, तो 170 का डबल 340, उसमें से 2 कम कर दो तो 338। 81 का 4 में गुणा 240 प्लस 4 244। 25 का 7 में गुणा 175, 12 का 1 में गुणा 12, 25 का 8 में गुणा 200, 89 का 4 में गुणा 90 का 4 में गुणा करते हैं तो 360 आता है, उसमें से 4 घटा दो तो 356। 121 का 30 में 3 में गुणा तो 12 का 3 में गुणा करोगे, 120 का 3 में गुणा करोगे तो 60, और 1 और 3 की वजह से 363। नाउ अब इसका योग निकालना जरूरी है। ये जो योग है यही हमारे लिए काफी उपयोगी है, यही तो आखिरी प्रसरण देगा। तो इसका योग निकालते हैं कितना आता है। आठ चार बारह, बारह और पांच सत्रह, सत्रह और दो उन्नीस, उन्नीस और छह पच्चीस, पच्चीस और तीन अट्ठाईस, दो है ना। फिर से जोड़ लो, आठ चार बारह, बारह और पांच सत्रह, सत्रह और दो उन्नीस, उन्नीस छह पच्चीस, पच्चीस और तीन अट्ठाईस, हासिल दो। तीन चार सात, सात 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 चौदह, चौदह और एक पंद्रह, पंद्रह पांच बीस, बीस छह छब्बीस और दो पहले के थे अट्ठाईस, फिर दो बच गए। तीन दो पांच, पांच और एक छह, छह और दो आठ, आठ और छह फिर से चौदह और दो फिर से बचे थे तो सोलह, तो six one six eight eight आपका इन सभी का योग आया। तो अब आप निकालने जा रहे हैं प्रसरण, जिसकी आवश्यकता आपको इस प्रश्न में है। प्रसरण क्या होता है? प्रसरण को लिखा जाता है रो का वर्ग, जिसका मतलब है जितना भी आपने एक्स आई निकाला है, X I minus X bar के वर्ग को एन से भाग दे दीजिए। और ये चीज अपन ने 1688 निकाली और एन का मान 40 है, भाग चला जाएगा चार से दोनों में, यही आपका प्रसरण है। चार से भाग जाएगा तो यहां पर बचेगा चार दो दो, यहां पर दस, फिर दे दो चार से दो से भाग दे दो तो यहां पर बचेगा दो एक एक डिवाइड बाय फाइव। इससे ज्यादा हम सॉल्व नहीं कर सकते, दैट्स इट. ठीक है, सो ये अपना फाइनल आंसर है। पांच से चाहो तो डिवाइड कर सकते हो, इजीली कैलकुलेशंस होते हैं, पर हमें नहीं करना। चलिए यार, आई होप आपको ये चीज क्लियर है। तो ये प्रश्न यहां पर समाप्त होता हुआ प्रश्न नंबर चार। चलो यार आगे बढ़े, और एक बार कैलकुलेशन देखना चाहिए क्या, क्योंकि यहां का और अपना कैलकुलेशन का जो जोड़ है शायद मेरे हिसाब से वो कुछ और कह रहा है। चलो देख लेते हैं कैलकुलेशन एक बार फिर से, अपना और इनका कैलकुलेशन अलग अलग आ रहा है क्या। इनका 338 है, अपना 338 है, फिर 324 है। क्यों? 9 का 4 में गुणा करोगे या 81 का 4 में गुणा करना है तो 324 आएगा, मतलब आठ चौक बत्तीस, बत्तीस, ये बात सही है यार, मैंने 3 में गुणा कर दिया था, तो यहां पर 324 आएगा, मतलब योग में थोड़ा परिवर्तन होगा। इसके पहले जो योग लिखा था ना 244, 244 घटाकर उसकी जगह 324 कर दो, मतलब यहां से इस योग में से 244 हटा दो क्योंकि वो गलत एंट्री थी, और यहां पर 324 आपको लिख देना चाहिए। तो आ, ये जाएगा तो कितना बचेगा, ये जाएगा तो 14 4 4 और उसमें 324 आपको जोड़ना पड़ेगा, तो 324, तो ये बचेगा 6 या 8 6 17। तो यहां से जो योग आ रहा है वो आ रहा है 1768। इसे मैं यहां लिख देता हूं कि ये जो आपका योग आ रहा है ना सिग्मा एफ आई साथ में X I minus X bar का वर्ग, ये है 1768। तो यहां पर इसकी जगह 1768 आ जाएगा, 1768 डिवाइड बाय 40, और दो से कटने के बाद कुछ कटेगा है नहीं, तो आंसर ये भी क्लियर है। देख लीजिए एक बार फटाफट फटाफट। चलो यार बढ़े पांचवें सवाल की तरफ। पांचवा सवाल क्या कहता है, वो कहता है कि प्रश्न नंबर एक से पांच, अच्छा ये चौथा था ना, ठीक है, चौथे का ये कैलकुलेशंस था फाइनली। पांचवा प्रश्न वही एक्स आई एफ आई, और आंकड़ा अभी भी अवर्गी वर्गीकृत तो है लेकिन असतत बारंबारिता है, है ना। तो अपन लिख सकते हैं कि यहां पर वर्गीकृत तो इन लोगों ने करके दिया है, लेकिन असतत बारंबारिता भी है, असतत बारंबारिता।
टेबल तो अभी भी बनानी पड़ेगी, उससे बच नहीं सकते हम लोग। खैर, और यहां पर हमें बात करनी पड़ेगी सारे एफ आई के योग की। पहले तो एफ आई का योग को अपन एन कहते हैं, यही निकाल लेते हैं सारे एफ आई का योग, है ना। तो तीन दो पांच, पांच और पांच दस, ठीक है, दस छह सोलह, सोलह और तीन अठारह, अठारह और तीन बाईस, तो एन का मान बाईस। सारी फ्रीक्वेंसीज का योग कितना है, बाईस है। बात करते हैं टेबल की। पहले तो अपन बनाते हैं एक्स आई जो अपने को दिया है और दूसरा एफ आई। एक्स आई में क्या क्या है, तो एक्स आई में बानवे, तिरानवे, सिंत्यानवे, इंठ्यानवे, तो बानवे, तिरानवे, सिंत्यानवे और इंठ्यानवे। उसके बाद उसके बाद 102, 104, 109, 102, 104 और 109, ऐसा कुछ। अब देखो यार, अपन निकालते हैं एफ आई का योग। एफ आई का योग मतलब अपन इनको लिख लेते हैं तीन दो तीन दो छह तीन तीन, तीन दो तीन दो छह तीन तीन, है ना, तीन दो तीन दो छह तीन तीन छह तीन तीन, डन है। चलिए शुरुआत करते हैं फिर आगे की। सबसे पहले माध्य निकालना पड़ेगा प्रसरण के लिए। प्रश्न में भी बोला है कि माध्य निकालिए। माध्य निकालने के लिए क्या करोगे, एक्स आई को एफ आई से गुणा करोगे, बिल्कुल करोगे। 92 का 3 में गुणा, ठीक है, तो तीन दूनी छह और नौ तिया सत्ताईस, बिल्कुल सही है। 93 का 2 में गुणा तो 90 का 180, 186। उसके बाद 97 का 3 में गुणा, तीन तीनों सतो इक्कीस हासिल दो, तीन नाम सत्ताईस और दो उनतीस, करेक्ट है। 92 का 2 में गुणा तो 92 का डबल, या यूं मान लीजिए कि आप 200 में से 4 कम कर दीजिए, 196। 102 का 6 में गुणा तो 612, 600 और उसके बाद 12। 104 का 3 में गुणा तो चार त्रि बारह, मतलब 312। और फिर 109 का 3 में गुणा तो 300 और 27 तो 327। इसका जोड़ और कर लेते हैं क्योंकि ये अभी आवश्यक है हमारे लिए। ये निकालने के लिए क्यों निकालना आवश्यक है, क्योंकि हमें यहां पर माध्य निकालना है। माध्य निकालने के लिए इसके जोड़ तो चाहिए ही चाहिए। तो आ, छह छह बारह, ठीक है, अठारह, अठारह दो बीस, बीस दो बाईस, बाईस सात उनतीस, और एक ये छोड़ दिया था मैंने कैलकुलेशन में तीस, क्योंकि वो लास्ट में जोड़ सकते थे, छह का फ्लो बन रहा था। बचे तीन, पंद्रह, पंद्रह और नौ चौबीस, चौबीस और नौ तैतीस, तैतीस और एक चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस, और तीन जो बचे हुए थे वो फिर से मिलके हो गए जीरो, बचे चार, क्योंकि चालीस हो गए अभी।
दो और एक तीन, तीन और दो पांच, छह, छह छह बारह, छह त्रि अठारह और चार जो बचे थे वो मिला के हो गए बाईस सौ। तो अपन निकालने जा रहे हैं माध्य। ये कैलकुलेशन अपन हटा सकते हैं और इससे आगे भी बढ़ सकते हैं, है ना। तो let's do this thing more better. चलिए माध्य के बारे में बात करते हैं। हम निकालने जा रहे हैं माध्य। माध्य इस केस में कितना निकलेगा? तो इस केस में जो माध्य होगा, जिसे आप एक्स बार कह सकते हैं, वो है सारे एफ आई एक्स आई का जोड़ डिवाइडेड बाय सारा एफ आई। अब प्रश्न में आपने दो चीजें निकाल ली है। ये एफ आई एक्स आई का जोड़ आप निकाल चुके हैं जो कि बाईस सौ है, और साथ ही साथ सारे एक्स आई एफ आई का जोड़ भी निकाल चुके हैं जो कि बाईस है। तो माध्य जो होगा बाईस सौ का बाईस में भाग देकर निकल जाएगा। तो माध्य का मान तो आया सौ। चलिए क्लियर है क्या? माध्य का मान सौ। माध्य का मान सौ आने के बाद आगे बढ़ा जाए और इसे पूरा किया जाए कि यदि माध्य का मान सौ है तो हर एक्स आई में से आपको माध्य घटाना पड़ेगा। मतलब क्या घटाना पड़ेगा? सौ घटाना पड़ेगा, क्योंकि माध्य का मान सौ है। चलिए फिर तो बानवे में से आपने घटाया सौ, मिला माइनस आठ। तिरानवे में से घटाया सौ तो माइनस सात, संतानवे में से घटाओगे तो माइनस तीन, नाइनटी एट में से घटाओगे तो माइनस दो, एक सौ दो, एक सौ चार, एक सौ नौ, इनमें से घटाओगे तो दो, चार और नौ। उसके बाद आगे भी बहुत बड़ी टेबल आती है। आगे की टेबल क्या कहती है कि आपने जो ये पिछली टेबल में निकाला उसका क्या कर दो, वर्ग। तो 64, 49, 9, अरे ये माइनस आठ, माइनस सात, इनका वर्ग करना है और कुछ नहीं। इसका वर्ग नौ, इसका वर्ग चार, चार, सोलह, एटी वन। अब हर एफ आई का उसमें गुणा करना है, हर एफ आई का इसमें गुणा करना है। मतलब जो एफ आई आपके सामने है उसका X I minus X bar में गुणा करना है। अगर इसका इसमें गुणा करना है तो चौसठ का तीन में गुणा करना है। चौसठ का तीन में गुणा करना मतलब 192। ऐसा क्यों? साठ का तीन में गुणा एक सौ अस्सी, चार का तीन में गुणा बारह, एक सौ अस्सी प्लस बारह, दो का फोर्टी नाइन में गुणा नाइनटी एट, नौ का तीन में गुणा अरे सत्ताईस, वाह, चार का दो में गुणा आठ, छह का चार में गुणा चौबीस, तीन का सोलह में गुणा अड़तालीस, इक्यासी का तीन में गुणा, तो इक्यासी का ट्रिपल करोगे मतलब आठ, अस्सी का ट्रिपल करोगे दो सौ चालीस, उसमें तीन जोड़ दोगे तो टू फोर्टी थ्री। बस आपको यही वाला योग निकालना है यहां पर।
अब ये योग कितना है वो देखो फटाफट। देखो आठ दो दस, दस सात सत्रह, सत्रह आठ पच्चीस, पच्चीस चार उनतीस, उनतीस और आठ सैंतीस, सैंतीस तीन तीस या सैंतीस तीन चालीस, हासिल बचे चार। नौ नौ अठारह, अठारह और दो बीस, बीस चार, बीस और दो बाईस, बाईस और आठ तीस, और वो जो चार पहले के बचे थे चौंतीस, चार बचे कितने तीन। अब एक और दो तीन, तीन और तीन छह, छह सौ चालीस। तो यहां पर आपके सामने ये वाला योग आया है 640। शुरुआत करते हैं प्रसरण निकालने की। प्रसरण कैसे निकलता है? इसका सूत्र होता है कि जितना भी आपने एफ आई का X I minus X bar में वर्ग करके कैलकुलेशन किया है उसको आप टोटल एफ आई से भाग दे दीजिए। टोटल एफ आई तो 22 है और अपन ये निकाल चुके हैं कि ये वाली जो कहानी है एफ आई साथ में X I minus X bar वो मिला टोटल 640 के। तो प्रसरण कितना? प्रसरण 640 डिवाइड बाय 22, कटे तो काट सकते हो, यह आएगा 640 320 डिवाइड बाय 11। फाइनल आंसर, इससे ज्यादा आप इसे नहीं ला सकते, मतलब डेसिमल में दशमलव में कर सकते हो सॉल्यूशन, लेकिन ये आंसर भिन्न के रूप में भी सही है। चलिए इतना कैलकुलेशन ठीक है, एक बार टेबल से मिला लेते हैं, इनकी टेबल क्या कहती है और अपनी टेबल क्या कहती है। अपनी टेबल हर बार कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाता है। 640, 2200 और 22 करेक्ट है। अपनी टेबल इस बार पूरी तरह से सही है। ये लास्ट वाला कैलकुलेशन मिला, मतलब अभी अपन मान सकते हैं कि अपन ने जो भी कैलकुलेशन किया है वो सही है। प्रश्न नंबर 6, लघु विधि द्वारा माध्य व मानक विचलन ज्ञात कीजिए। अब ये लघु विधि क्या है? सबसे पहले इन आंकड़ों को ध्यान से देखो। आंकड़ों में 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 59 और 68 है। इसका मतलब ये जो आंकड़े यहां पर दिए गए हैं इनमें कैलकुलेशन बहुत ज्यादा हो जाएगा। क्यों ज्यादा हो जाएगा? क्योंकि सबसे पहले तो आप इन दोनों का वर्ग करोगे, इसका वर्ग करोगे, इसका मतलब गुणा करोगे माध्य निकालने के लिए, इसका इसमें, इसका इसमें, इसका इसमें, और माध्य निकालने के बाद आपको पता चलेगा कि आपने जो कैलकुलेशंस किए हैं, ठीक है, वो लम, मतलब ज्यादा कैलकुलेटिव है, इसीलिए लघु विधि का आपको यहां पर स्पेशली बोला जा रहा है। चलिए शुरुआत करते हैं लघु विधि निकालने की तरफ। अब लघु विधि के लिए क्या कैलकुलेशन, सबसे पहले तो माध्य निकालने में लघु विधि आपकी कैसे सहायता कर सकती है वो देख लेते हैं। सबसे पहले माध्य निकालने में लघु विधि कैसे सहायता करेगी, एक्स आई और उसके साथ उसकी एफ आई।
एक्स आई का मतलब साठ, इकसठ, बासठ, तिरसठ, चौसठ, पैंसठ, छियासठ, उनसठ और अड़सठ। तो यहां पर साठ, इकसठ, बासठ, तिरसठ, चौसठ, पैंसठ, छाछठ, उनसठ और अड़सठ। उसके बाद एफ आई एक दो दो एक बारह ट्वेंटी नाइन। देखो कितनी भयंकर एफ आई दी हुई है, दो एक फिर बारह फिर ट्वेंटी नाइन। अब आप सोचिए कि आप तिरसठ का ट्वेंटी नाइन में गुणा करने बैठे हैं। उसके बाद पच्चीस, बारह और दस, फिर यहां पच्चीस, यहां बारह और यहां दस। आफ्टर दैट चार और पांच। एक बार वेरीफाई कर लो यार, दो एक बारह उनतीस पच्चीस, दो एक बारह उनतीस पच्चीस, बारह दस चार पांच, बारह दस चार पांच, ठीक है। देखिए इस ऐसी कंडीशन में माध्य निकालने के लिए आप कल्पित माध्य मान सकते हैं, उस विधि का प्रयोग कर सकते हैं। हम क्या मानते हैं, कल्पित माध्य विधि में एक माध्य मान लेते हैं जो इनके बीच में कोई सा भी एक नंबर उठा लो। सामान्यतः ये बीच वाले जो दो तीन नंबर है इनमें से कोई एक नंबर को कल्पित माध्य माना जाता है, आप इसे भी मान सकते हैं। इसके अलावा इसके इस संख्या से बाहर की संख्या को भी कल्पित माध्य मान सकते हैं। कल्पित माध्य मान, मानने के लिए मेरी जो चॉइस होगी वो तिरसठ चौसठ होगी, क्योंकि ये इसके नीचे भी चार संख्या है, इसके ऊपर भी चार संख्या है, मध्य में है। अपन माध्य मान लेते हैं कि कल्पित माध्य मतलब हमारी कल्पना के अनुसार माध्य क्या है। तो अपन सबसे पहले माध्य निकालने जा रहे हैं, और माध्य निकालने के लिए क्या निकालेंगे अपन, कल्पित माध्य विधि से पहले माध्य निकालेंगे। आपको प्रश्न में यह बात साफ साफ तौर पे बोली है कि लघु विधि द्वारा माध्य व मानक विचलन ज्ञात कीजिए। आपको यहां पर प्रसरण नहीं निकालना है, क्या निकालना है, मानक विचलन। मानक विचलन क्या होता है, तो सिंपल सी प्रोसेस है यार, मानक विचलन प्रसरण का वर्गमूल होता है, तो प्रसरण तो निकालना ही पड़ेगा। तो कल्पित माध्य मान लेते हैं, मान लेते हैं कल्पित माध्य ए है जिसका मान है 64। क्या माना हमने कि कल्पित माध्य जिसे अपन ए कह रहे हैं वो किसके बराबर है, 64 के बराबर है। अब उसके बाद हम ये देखते हैं कि इनके बीच में अंतराल कितना है, तो अंतराल 60 और एक इकसठ, बासठ, तिरसठ, मतलब अंतराल 10 या 5 जैसा नहीं, एक एक का अंतराल है। तो आप क्या कर सकते हैं कि यहां पर h का मान 1 ले सकते हैं। H का मान 1 मतलब ये जो डेटा दिया हुआ है इसमें अंतराल कितना है, साठ, इकसठ, बासठ, तिरसठ, चौसठ, पैंसठ, छियासठ, उनसठ, अड़सठ, उनसत्तर, ये मतलब ये तो एक एक का अंतराल है, तो h का मान 1 हुआ, उसको लिखने की आवश्यकता नहीं है। उसके बाद आप एक yi नाम की संख्या निकालेंगे। yi का मतलब है जो भी xi है उसमें से कल्पित माध्य को घटाकर h से भाग देना। अब चूंकि h तो 1 है, एच एक आया आया तो एच अगर एक है तो एक्स आई मतलब आपने 60 में से क्या घटाया, माइनस, या 60 में से चौसठ घटा तो माइनस चार, फिर इकसठ में से चौसठ घटा तो माइनस तीन, बासठ में से चौसठ घटा तो माइनस दो, तिरसठ में से चौसठ घटा तो माइनस एक, जीरो, एक, दो, तीन और चार। ये चार चीजें आपके सामने यहां निकलकर आ गई। अब कल्पित माध्य निकालने के लिए आप क्या कीजिए, इसे सामान्यतः डी आई भी कहा जाता है, मतलब इसे आप वाई आई की जगह डी आई भी कह सकते हैं, थोड़ा अच्छा लगेगा आपको देखने में। कक्षा 10 में इसे आपने डी आई कहा, ठीक है। अब आप क्या कीजिए, सारे एफ I D I का गुणा कर दीजिए। आपको एफ I x आई का गुणा करने से मैंने बचा लिया, किसका गुणा करना है, एफ I D I का। चार का दो में गुणा पर माइनस चिन्ह के साथ, माइनस तीन, माइनस चौबीस, माइनस ट्वेंटी नाइन, यहां जीरो, यहां बारह, यहां बीस, यहां पर बारह और यहां पर भी बीस। अब इन सभी को जोड़ के देखिए कितना आ रहा है। यहां से आपको कुछ कुछ जोड़ की आवश्यकता है कि जोड़ कितना आ रहा है एफ I D I का, एफ I D I का जोड़ कितना आ रहा है, इसकी आवश्यकता हमें यहां पर है। साथ ही साथ हमें एफ आई के जोड़ की आवश्यकता भी रहेगी कि एफ आई का जोड़ कितना है यह भी बता दीजिए। तो दो और एक तीन, तीन और बारह पंद्रह, पंद्रह और उनतीस फोर्टी फोर, क्योंकि पंद्रह और तीस पैंतालीस होते तो ये फोर्टी फोर हो गया। फोर्टी फोर और पच्चीस सिक्सटी नाइन, सिक्सटी नाइन और बारह एटी वन, एटी वन और दस नाइन्टी वन, नाइन्टी वन और नौ सौ। तो भाई साहब जितनी फ्रीक्वेंसी है उन सभी का मान कितना आया, सौ आया, है ना। उसके बाद आपने एफ I D I निकाला। एफ I D I का योग मतलब देखो कितना आएगा, आ, इसमें से डायरेक्ट ही हटा भी सकते हो ना, आठ तीन ग्यारह, ठीक है, ग्यारह और चौबीस पैंतीस, पैंतीस और उनतीस, ग्यारह और चौबीस पैंतीस, ठीक है, पैंतीस और तीस पैंसठ, एक कम कर दो तो माइनस चौसठ, तो ऊपर वाला धनात्मक ऋणात्मक योग आया, प्लस उसमें कौन सा धनात्मक योग करेंगे, ये वाला, बत्तीस बत्तीस, बत्तीस बत्तीस कितना चौसठ, तो ये भी चौसठ, तो भाई साहब ये तो जीरो आ गया। इसका मतलब है कि एफ I D I किसके बराबर, जीरो के बराबर। अब चूंकि आपको पता है कि कल्पित माध्य विधि में आपके सामने जो माध्य होता है, है ना, कल्पित माध्य विधि से या लघु विधि से अपन इसे माध्य कह सकते हैं। क्या निकलेगा माध्य, वो निकलता है ए में आप एच के साथ एफ I D I का गुणा करके एन से भाग दे दीजिए। ए मतलब कितना, चौसठ प्लस एच तो एक है, एफ I D I zero और ये सौ। तो भाई साहब आपका x जो आया या x बार आया वो चौसठ प्लस सौ, that means x bar is equal to sixty four. तो कल्पित माध्य विधि से जो माध्य आया वो चौसठ के बराबर आया, मतलब हमने जिस माध्य की कल्पना की थी वो उसी के बराबर आया। ऐसा हो सकता है, मतलब हमारा तुक्का सही बैठा, ऐसा नहीं कह, मतलब ऐसा नहीं कह सकते, प्रश्न में ऐसा था ही कि कल्पित माध्य आप चौसठ माने और आपका कैलकुलेशन बहुत सिंपल तरीके से आ जाए। इतना क्लियर है क्या, है ना। अब देखिए अगर आपको प्रसरण निकालना है, मैं पहले प्रसरण का सूत्र आपको बताता हूं। प्रसरण का सूत्र इस विधि से क्या होता है। प्रसरण का सूत्र अगर आप लघु विधि से जाते हैं तो थोड़ा सा कैलकुलेटिव है जरूर। लघु विधि से प्रसरण, लघु विधि से क्या निकाल रहे हैं हम लोग, प्रसरण, जिसे आप रो का वर्ग कह सकते हैं, जिसका मतलब है आपने सबसे पहले तो एक बटा एन कर दिया है ना, एक बटा एन का वर्ग कर दो मान लो यहां पर कैलकुलेशन करने के बाद, उसके बाद यहां एन कर दिया और जितना भी आपका एफ आई है उसमें आपने डी आई का वर्ग कर दिया। इतना ठीक है ना, जितना भी एफ आई है उसमें किसका वर्ग किया, डी आई का, माइनस जितना भी आपका एफ आई था जिसमें आपने डी आई का कैलकुलेशन किया है उसका वर्ग करके घटा देना है। सो बेसिकली हमें यहां दो चीजें और निकालनी है, डी आई का वर्ग, ठीक है, और एफ आई का डी आई में गुणा करके वर्ग। टेबल देखो, आपको डी आई पता है, पता है, तो डी आई का वर्ग निकालना पड़ेगा और एफ आई का डी आई में गुणा भी करना है। एफ आई का डी आई में गुणा तो अपन कर चुके, जीरो आया, ठीक है। तो अब हम लोग निकालने जा रहे हैं डी आई का वर्ग। डी आई का वर्ग मतलब सोलह, नौ, आठ, आठ नहीं चार, और फिर एक, साथ ही साथ जीरो, एक, चार, नौ और सोलह। इससे कुछ नहीं होगा, आगे जाकर हमें इस डी आई के वर्ग में किसको जोड़ना पड़ेगा, किसका गुणा करना पड़ेगा, एफ आई का, है ना। तो दो का गुणा इस वाले में करना है, दो का सोलह में गुणा किया तो बत्तीस, दो का एक का नौ में गुणा किया तो नौ, बारह चौक अड़तालीस, उनतीस एकम उनतीस, जीरो आ जाएगा क्योंकि ये एंट्री जीरो है, बारह एकम बारह, ठीक है, दस का चार में गुणा चालीस, चार का नौ में गुणा छत्तीस, और यह आ जाएगा पांच का सोलह में गुणा अस्सी।
है ना। सो बत्तीस और नौ, ये तो ठीक है, मतलब इसको जोड़ते जाकर क्या आता है ये बत्तीस और नौ हुए इकतालीस, इकतालीस में अड़तालीस जोड़ा तो एटी नाइन, एटी नाइन में ट्वेंटी नाइन जोड़ा तो एटी नाइन में थर्टी जोड़ दो, ठीक है, या नब्बे में तीस जोड़ दो एक सौ बीस, उसमें से दो घटा दो, एटी नाइन और ट्वेंटी नाइन की वजह से एक सौ अठारह, एक सौ अठारह में चौदह जोड़ा तो एक सौ अठारह में बारह जोड़ा तो एक सौ चालीस, नहीं एक सौ तीस, एक सौ तीस में अपन ने चालीस जोड़ा तो एक सौ सत्तर, एक सौ सत्तर में फिर से अपन ने अस्सी, एक सौ अस्सी जोड़, अस्सी जोड़ दिया तो वन सेवेंटी प्लस एटी, सत्रह और आठ पच्चीस, तो ढाई सौ, ढाई सौ में छत्तीस जोड़ा तो टू एटी सिक्स, यह आपके सामने टू एटी सिक्स आया। क्या मिला? जितना भी एफ आई एक्स आई था या एफ आई डी आई था उसका वर्ग। क्लियर है क्या? ओके, अगर इतना क्लियर है तो आपके सामने 286 तो ये वाला भाग मिला। देखो क्या क्या है आपके पास, आपके पास सारी चीजें हैं। एन का मान तो 100 है, 100 था अपन ने निकाला। उसके बाद एफ आई डी आई का जो योग है या एफ आई डी आई के वर्ग का योग 286 आया। और उसके बाद तीसरी वाली जो कहानी है, एफ आई का डी आई में गुणा करने पर जो जोड़ आया वो 100 आया। तो कैन you से कि यहां से जो प्रसरण होगा वो है एक बटा सौ का वर्ग, मतलब एक बटा सौ का वर्ग गुणा यहां सौ और यहां 286 माइनस ये वाली कहानी तो जीरो का वर्ग, तो जीरो का वर्ग तो हटा, सौ से सौ कटा, तो रो का वर्ग आया 286 बाय हंड्रेड, जिसको आप लिख सकते हैं कि रो का वर्ग है 2.86 और ये 2.86 क्या है? प्रसरण है। प्रश्न में आपसे प्रसरण नहीं पूछा है, तो क्या पूछा है? चूंकि आपसे पूछा है मानक विचलन, स्टैंडर्ड डेविएशन, जिसे आप एस डी भी कह सकते हैं और जिसे आप कह सकते हैं कि ये तो जो रो है ना, मतलब जो अपन ने प्रसरण निकाला उसका वर्गमूल है। तो मानक विचलन आपके सामने वर्गमूल 2.86 आ जाएगा। ये आपका उत्तर है इस प्रश्न का। मानक विचलन भी आपके सामने है, लघु विधि से प्रसरण भी आपके सामने है। सूत्र ये याद रख लेना, पिछली कक्षा में जब हमने आखिरी उदाहरण सॉल्व किया था तो इसे पूरा नहीं डिस्कस किया था, मतलब वहां पर हमने उस विधि को डिराइव किया था और इसे इतना लिख के फिर अपन ने कैलकुलेशन कर लिया था। यहां पर आपका आंसर 2.86 से एक बार कैलकुलेट कर लीजिए, मैच कर लीजिए। अपन यहां पर इसे एक बार फिर से देख सकते हैं।
क्लियर है क्या? चलो इनके टेबल से मिला लेते हैं। इनकी टेबल क्या कहती है? तो इनकी टेबल अब आखिरी में 286 आ रहा है, ये 220 आ रहा है। 220 किसका योग है? वाई आई का, ठीक है, मतलब दो दशमलव समथिंग समथिंग, ठीक है, हमें उससे आवश्यक इसकी आवश्यकता भी नहीं है। वैसे जीरो आ रहा था तो माध्य अपना भी जीरो आया है, इन्होंने इसे डी आई लिखा लिखना था, एफ आई लिख लिया है। प्रश्न नंबर छह हमारा समाप्त हुआ। प्रश्न नंबर सात की तरफ बढ़ेंगे और आठ की तरफ बढ़ेंगे, ठीक है। प्रश्न नंबर सात व आठ में बारंबारिता बंटन के लिए माध्य व प्रसरण ज्ञात कीजिए। मतलब आपको इस वर्ग अंतराल में या इस तरह के डेटा में माध्य तथा प्रसरण ज्ञात करना है। अब मेरी बात को बड़े ध्यान से सुनिए। माध्य तथा प्रसरण ज्ञात करने के लिए बंटन कौन सा है? तो यह सतत बारंबारिता बंटन है, है ना, सतत बारंबारिता। और दूसरा यहां पर उसकी बारंबारिताएं दी हुई है। अब जब सतत बारंबारिता बंटन आता है तो इसका कोई स्पेशल लॉजिक नहीं है। सतत बारंबारिता बंटन में आपको वर्ग दिए होते हैं जैसे कि यहां दिया हुआ है, और उनकी बारंबारिता मतलब एफ दी हुई होती है। तो सतत बारंबारिता बंटन के वर्ग के आपको मध्य बिंदु निकालकर इसे बदल देना होता है असतत बारंबारिता बंटन में। बाकी सब तो वही है जो अपन ने अभी सवाल पहले किया, ठीक है। तो बस लेट्स डिस्कस और लेट्स सॉल्व. ये वाला जो कॉन्सेप्ट है इस पे, इसके आधार पे अपन सवाल करेंगे अगला। मतलब बेसिकली इस सतत वाले को हमें असतत में बदलना है मध्य बिंदु लेकर। क्लियर है क्या? इस इस कॉन्सेप्ट को आप समझें। तो सबसे पहले जीरो तीस तीस साठ साठ नब्बे नब्बे एक सौ बीस एक सौ बीस एक सौ पचास एक सौ पचास एक सौ अस्सी और एक सौ अस्सी एक सौ दस को लिखकर इनके मध्य बिंदु लिखे जाएं। पहला तो लॉजिक यही होगा, है ना। सो, हमारे पास यहां कुछ वर्ग दिए हैं, वर्ग के आधार पर कुछ उनकी एफ आई भी दी हुई है। वर्ग कितना? जीरो से तीस, तीस से साठ है ना, साठ से नब्बे होगा। एक बार देख लेते हैं यार, जीरो से तीस, तीस से साठ, साठ से नब्बे, ऐसे दो सौ दस तक जाना है, ठीक है। नब्बे से एक सौ बीस होगा, है, एक सौ बीस से एक सौ पचास और एक सौ पचास से एक सौ अस्सी और एक सौ अस्सी से दो सौ दस।
क्लियर है क्या? You can verify the data again. Okay, और इनकी एफ आई दी हुई है, एफ आई भी लिख लेते हैं। दो तीन पांच दस, दो तीन पांच दस, तो ये दो, ये तीन, ये पांच और ये दस। उसके बाद तीन पांच दो, ये तीन, ये पांच और उसके बाद ये दो। इतना निकला एफ आई निकला। अब आपको क्या करना पड़ेगा, इस वर्ग का मध्य बिंदु निकालना पड़ेगा। और वर्ग का मध्य बिंदु निकालने के साथ आप सबसे पहले यहां पर जोड़ भी करते जाइए, क्योंकि आपको बहुत सारा जोड़ भी निकालना है इस केस में, है ना। जोड़ तो हमको बहुत सारे निकालने पड़ते हैं। तो अपन ने यहां पर सबसे पहला जोड़ निकाला कि जितने भी एफ आई हैं उनका जोड़ कितना, मतलब इनका जोड़ कितना, तो तीन दो पांच, पांच पांच दस, दस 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 बीस, बीस और तीन तेईस, तेईस और पांच अट्ठाईस, अट्ठाईस और दो तीस। Next find out the mean position, मध्य बिंदु। जीरो और तीस के मध्य का बिंदु पंद्रह, उसके बाद का पैंतालीस, उसके बाद का पचहत्तर, उसके बाद का एक सौ पांच और उसके बाद एक सौ पैंतीस और उसके बाद वन, एक सौ पैंतीस का वन सिक्सटी फाइव हो जाएगा, तीस तीस जोड़ते जाओ यार, और उसके बाद वन नाइंटी फाइव। ये मिले हैं मध्य बिंदु। अब इन मध्य बिंदु के साथ आपको निकालना पड़ेगा माध्य। अब एक बात बताइए, क्या वो वही माध्य हम लिखें या फिर हम लघु विधि से निकाल लें? कैलकुलेशन सिंपल कहां से पड़ेगा, लघु विधि से आप वेरीफाई कर सकते हैं कौन सा माध्य सिंपल होगा। तो यहां पर जाहिर सी बात है कि हम एफ आई एक्स आई तो नहीं करेंगे, क्योंकि अगर माध्य निकालने के लिए इनका आपस में गुणा करेंगे तो कैलकुलेशन लंबा होगा। हम क्या करने जा रहे हैं, हम कल्पित माध्य विधि का प्रयोग करेंगे। मतलब हम सबसे पहले मान लेंगे कि कोई ना कोई माध्य ऐसा है जो हमारी कल्पना में रहता है, ठीक है। इसी प्रश्न को हम लोग कल्पित माध्य विधि से हल करने की कोशिश करेंगे। अगेन प्रश्न को हल किया जाएगा कल्पित माध्य विधि से। मतलब सबसे पहले हम माध्य जो निकालेंगे वो निकालने के लिए जिस विधि का प्रयोग कर रहे हैं वो है कल्पित माध्य। और उसके लिए हमें क्या करना होगा, हमने माना कि हमारा ए जो है वो माध्य है, ठीक है। ए बराबर कौन सा, ए बराबर आपका जो मन करे उसे माध्य ले लो। तो जाहिर सी बात है सबको बीच वाला वैल्यू माध्य दिख रही होगी 105, तो हमने 105 को माध्य ले लिया, तो 105 है हमारा कल्पित माध्य। क्या है ये? कल्पित माध्य। मतलब हमने कल्पना में इसे माध्य मान लिया कि हो ना हो यही माध्य होगा। तो फिर जब मान ही लिया है तो हल क्यों करना।
चलिए ठीक है। अब आप क्या करेंगे, आप उसके बाद ये देखेंगे कि जितने भी यहां पर आंकड़े दिए हैं उनमें अंतर कितना कितना है। देखो 15 से 45 30 का अंतर, 30 का अंतर, 30 का अंतर, 30 का, सब में 30 30 का अंतर है। तो मैं एक h नाम की संख्या मानता हूं जिसे बोल देता हूं कि h जो है वो 30 है। अब ये करने के बाद हम एक नई चीज निकालते हैं जिसे अपन DI कहते हैं। DI निकालने का मतलब आप ना हर आंकड़े में से कल्पित माध्य को घटाकर h से भाग दे दीजिए। आप यही करेंगे और कुछ नहीं करेंगे, ठीक है। तो अगर मैं यही करूंगा तो किस तरह से प्रश्न हल होगा ये देखते हैं फटाफट फटाफट। क्लियर है क्या? ओके, तो हम निकालेंगे DI। DI का मतलब, DI का मतलब हर आंकड़े में से कल्पित माध्य को घटाकर किससे भाग दे रहे हैं आप? आप भाग दे रहे हैं h से, ठीक है। तो 115 में से 105 गए, h का मतलब 30 है, है ना, और a का मतलब 105 है। तो इसे मैंने वहां परिभाषित कर दिया है, तो मैं DI का फॉर्मूला है लिख देता हूं आप लोगों के लिए। तो DI जो है हर xi में से 105 घटेगा और भाग किसका दिया जाएगा, 30 का। 15 में से 105 गए तो 90, 90 में 30 का भाग दिया तो 30, 3, लेकिन ऋणात्मक चिन्ह के साथ क्योंकि 105 बड़ा है। 45 में भाग गए 105 तो 60, माइनस चिन्ह के साथ तो माइनस दो, ये माइनस एक, ये जीरो, ये एक, ये दो और ये तीन। You can verify, ठीक है। 75 में से 105 गए तो 30 बचेंगे, 30 मतलब माइनस तीस बचेंगे। उसके बाद माध्य निकालने के लिए आपको DI का FI में गुणा करना पड़ेगा। FI का DI में गुणा किया तो 2 का माइनस तीन में गुणा माइनस छह, दो का माइनस तीन में गुणा फिर माइनस छह, पांच का माइनस एक में गुणा माइनस पांच, जीरो जीरो। उसके बाद तीन, पांच और दो, तो तीन, पांच दूनी दस और ये छह, इन सभी का योग आपको निकालना है एफ I D I का। कितना आएगा ये? छह छह छह, मतलब छह छह बारह और पांच सत्रह, सत्रह और यहां पर होगा सोलह और तीन उन्नीस, तो बचेंगे दो। कितना? दो। ठीक है, फाइन। तो अगर मैं यहां पर माध्य निकालने जाऊं, माध्य, तो इस विधि से माध्य आता है ए प्लस आप एच में सारे एफ I D I को जब आपने जोड़ा है उसको भाग दे दीजिए एन से, यह आपका कल्पित माध्य होना चाहिए। क्लियर है क्या? एन कितना है? तीस है। एच कितना है? तीस है, है ना। एच का मान भी आपने तीस लिया है, एफ I D I का मान दो है, एच का मान आपने तीस लिया है, तो माध्य कितना आ जाएगा? एक सौ पांच।
प्लस तीस गुणा दो बटा तीस, तो दो बटा तीस, तीस कैंसल, तो एक्स बार बराबर 105 प्लस टू, और फाइनली मैं लिख सकता हूं कि एक्स बार जो है वो 107 के बराबर है। किसके बराबर? 107। माध्य निकला, निकला। आपको प्रश्न में बोला था माध्य, बोला था तो अपन ने निकाल लिया माध्य। तो आगे प्रसरण, तो प्रसरण निकालने के लिए जैसा कि मैंने आप लोगों से कहा कि प्रसरण का तो अपने पास दूसरा भी सूत्र है। प्रसरण कौन सी विधि से निकालेंगे? लघु विधि से, है ना। आपको ये बोला कि लघु विधि से, और ना भी बोले तो अपन अब समझ चुके हैं यार कि लघु विधि की आवश्यकता क्यों है, कैलकुलेशन बहुत बच जाते हैं, बस फॉर्मूला याद रखना है। तो देखो रो का वर्ग लिखो सबसे पहले, और आपको क्या करना है, एक बटा एन का वर्ग लिख देना यहां पर, ठीक। उसके बाद बड़ा सा ब्रैकेट लगाना है। सबसे पहले यहां पर एन और एफ आई को एक बार लिखो और एक्स आई का दो बार वर्ग, मतलब वर्ग कर दो। माइनस, माइनस क्या था, minus F I X I नहीं था, यहां पर एफ आई की जगह डी आई था, है ना। एफ आई की जगह क्या था, डी आई था। और उसके बाद यहां पर एफ आई का डी आई में गुणा करके वर्ग करके घटा दो। अब आपको एफ I D I का गुणा तो आप निकाल चुके हो, जो कि आपको माध्य में जरूरत पड़ी थी। एफ I D I का गुणा निकाल चुके हो, निकाल चुके हो, डी आई का वर्ग करके एफ आई में गुणा करना है और, है ना। तो आपको क्या करना है, अब आपको एफ आई में डी आई का वर्ग गुणा करना है। तो इसे पता है आप ऐसे निकाल सकते हो कि इस डी आई का वर्ग करके एफ आई में गुणा कर दो, एक तो तरीका यह हो सकता है, है ना। या फिर इसे ऐसे भी देख सकते हो कि हम सर एफ आई का डी आई में गुणा तो निकाल चुके हैं ये वाली टेबल में, अगर मैं इसमें डी आई का गुणा एक बार फिर से कर दूं तो डी आई का वर्ग हो जाएगा। देखो या तो आप ये निकालो इसका वर्ग करके एफ आई में गुणा करो, जैसे तीन का वर्ग कितना, छह या नौ, नौ का डबल अठारह, यहां से, या फिर इसमें इसका गुणा कर दो, डी आई में एफ I D I में डी आई का गुणा करोगे तो एफ I D I का वर्ग, तो छह दूनी अठारह प्लस चिन्ह के साथ, बारह प्लस चिन्ह के साथ, पांच, इन दोनों का गुणा करना है बस, ये जीरो, ये तीन, ये आया बीस और ये मिला अठारह। अब इसको भी जोड़ लो, एफ आई का डी आई के वर्ग में गुणा करना, तो 18 और 12 30, 30 और 5 35, 35 और 20 55, 55 और इन दोनों को मिलाओगे तो 21 होगा, 76 फाइनली कितना 76। तो बस अब इसे अपन सॉल्व करेंगे और कुछ नहीं है। आपके सामने सारी वैल्यूज है, देखो क्या क्या है आपके सामने। N है, बिल्कुल है, n का मान तो अपन ने देख लिया था कितना था, 30 के बराबर। उसके बाद सारे एफ I D I का वर्ग ये आया है 76 के बराबर। साथ ही साथ एफ I D I का जो वर्ग है वो कितना, एफ I D I का गुणा आया 2 के बराबर। इतना ही है ना। इस चीज को आप एक बार और वेरीफाई कर लीजिए यहां से। नौ दूनी अठारह, चार त्रि बारह, पांच एकम पांच, तीन बीस और ये मिला फिर से अठारह, ठीक है। अठारह दूना छत्तीस और बीस छप्पन, छप्पन और बारह अड़सठ, अड़सठ और पांच तिहत्तर, तिहत्तर और तीन छिहत्तर, ठीक है सर जी। तो बस अपन 76 सही है। तो now we have to calculate this simple things again. क्या मिलेगा, रो का वर्ग बराबर एक बटा एन का वर्ग, मतलब एक बटा तीस का वर्ग, साथ में तीस गुणा एफ I D I का वर्ग 76 माइनस दो का वर्ग, तो रो का वर्ग बराबर एक बटा नाइन हंड्रेड, साथ में छिहत्तर का तीन में गुणा, तो पचहत्तर का तीन में गुणा होता है 225, उसमें तीन और जोड़ दो 228, या फिर कैलकुलेट कर लो, छह त्रि अठारह हासिल एक, छह सात तो इक्कीस और एक बाईस, माइनस चार। तो आपके सामने प्रसरण का मान आया, इसमें से मिलेगा बाईस छिहत्तर डिवाइड बाय नाइन हंड्रेड। अब बाईस छिहत्तर डिवाइड बाय नाइन हंड्रेड अगर कैंसिल होता है किसी से तो ठीक है, नहीं होता तो ठीक है, नहीं होता है क्योंकि बाईस छिहत्तर तीन से ये वाली जो संख्या है ना, ये वाली नौ सौ, नौ सौ का दो में भाग जाएगा, तीन में जाएगा और पांच में जाएगा। ये संख्या के आखिरी में छह है, दो से भाग चला जाएगा, उसके बाद एक बार जाएगा, उसके बाद ये संख्या के आख-, उसके बाद इन सभी का जोड़ करोगे तो दो दो चार, चार और सात ग्यारह, ग्यारह और छह सत्रह, तीन से भाग नहीं जाएगा, आखिरी में पांच नहीं है तो पांच से भाग भी नहीं जाएगा, तो इतना लिखना भी ठीक है। ये आपका प्रसरण है। आपसे क्या बोला था, प्रसरण निकालने का, तो प्रसरण भी आप निकाल चुके हैं। बस हमें वेरीफाई ये करना है इस प्रश्न में कि हमारे आखिरी के जो कैलकुलेशंस है वो सही है कि नहीं। ये 76 आना चाहिए, 2 आना चाहिए, तो इनके टेबल में एक बार वेरीफाई कर लेते हैं यार।
76 करेक्ट, 2 करेक्ट। तो इस तरह से अपन ने सारे कैलकुलेशन सही किए, अपन बोल सकते हैं प्रश्न अपना ये वाला भी सॉल्व हो चुका है। चलिए प्रश्न नंबर 8, फिर वही है माध्य और आपको प्रसरण ज्ञात करना है इस तरह के आंकड़े में। 0 से 10, 10 से 20, 20 से 30 और 30 से 40, 40 से 50, 5, 8, 15, 16 और 6। करना क्या है, यही जो अभी अपन ने किया, निकालना वही है, लघु विधि से ही निकालेंगे और यही कैलकुलेशंस फिर से करेंगे। तो इस टेबल को अपन ना मिटाते नहीं है, इस टेबल को अपन मॉडिफाई करते हैं। इस बार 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 टेबल बनाने में बड़ी दिक्कत होती है। So now we are going to modify this table. हमें जो जो जरूरत पड़ेगी अपन निकालेंगे। मध्य बिंदु की आवश्यकता पड़ेगी, उसकी जरूरत पड़ेगी। यहां पर ये थोड़ा रीडिफाइन होगा, कल्पित माध्य चेंज होगा, ये चेंज होगा तो ये भी चेंज होगा और ये सारी चीजें चेंज होगी। इसका भी जोड़ और इसका भी जोड़ आपको निकालना पड़ेगा, है ना। ये टेबल थी, ओके। अब डेटा क्या क्या दिया है उससे देखो, 10, 20, 30, 40, 50, सिंपल सा डेटा है। मतलब 0 से 10, 10 से 20, 20 से 30, 30 से 40 और 40 से 50, ठीक है। उसके बाद इनकी बारंबारिता 5, 8, 15, 16 और 6, कितनी? 5, 8, 15, 16 और 6। अब इन सभी को जोड़ के देख लो एक बार कितना आ रहा है। पहले ये सबसे पहले एफ आई का सम निकाल ले। 5 और 8 13, 13 और 15 28, 28 और 6 34, 34 और 10 44, 44 और 6 50। तो सारी एफ आई का जोड़ कितना आ रहा है? 50 आ रहा है। इसी प्रश्न में, प्रश्न आपके सामने यही है। अपन यहां पर कुछ कुछ चीजें देख लेते हैं, मतलब चाहो तो इसे फिर से कर लेंगे, नहीं चलो इसे फिर से ही लिख लेंगे अपन, पूरा कैलकुलेशन फिर से लिख लेंगे ये वाला, तो टेबल को रहने देते हैं। तो सबसे पहली चीज आपको यहां पर क्या क्या मिली, सबसे पहला आपको सारे एफ आई का योग मिला जो कि है एन के बराबर, जो 50 होता है। दूसरी चीज, अब आगे बढ़ते हैं यार, आगे बढ़ते हैं, हमें क्या मिलेगा उसके बाद हम मध्य बिंदु निकालेंगे इस अंतराल के। तो मध्य बिंदु 0 और 10 के बीच का 5, यहां का 15 आ जाएगा, ऑब्वियस सी बात है। उसके बाद 25 आ जाएगा, फिर 35 आ जाएगा और उसके बाद 45 आ जाएगा। ये बाई ये डिवाइड बाई 2, इन दोनों को जोड़ के आधा आधा करते जाओ। अब इनमें आपको क्या माना जा सकता है माध्य, 25 दिख रहा है बीच वाला मान, तो हम मान लेते हैं कि हमारे इस केस में जो माध्य हम लोग निकालने जा रहे हैं पहले, तो अपन ने माना कि एक माध्य है जो हमारे कल्पना में है, जिसे मैं कह सकता हूं कल्पित माध्य, जो कि होना चाहिए ए के बराबर। अपन ने इसको 25 माना है।
और एक बात बताइए, इन सभी के, इन सभी जितने भी आपको आंकड़े दिए हैं, इन सभी में अंतर कितना है? दस दस का है, पांच, पंद्रह, पच्चीस, पैंतीस, चालीस, पैंतालीस। तो h का मान हमने मान लिया दस, माना कि h नाम की एक संख्या है जो कि दस के बराबर है। तो अब आप जो di निकालेंगे वो कैसे निकालेंगे? तो सर हम एक di निकालने जा रहे हैं। Di का सूत्र होगा, हर आंकड़े में से हम कल्पित माध्य को घटाकर दस से भाग दे देंगे या h से भाग दे देंगे, यही होगा। तो di का जो फॉर्मूला बन जाएगा वो यहां पर बन जाना चाहिए हर आंकड़े में से, मतलब हर xi में से आपको क्या घटाना होगा, xi में से 25 घटाएंगे और 10 से भाग दे देंगे। 5 में से 25 घटाया तो माइनस बीस, माइनस बीस को 10 से भाग दिया तो माइनस दो, पंद्रह में से 25 घटाए तो माइनस दस, माइनस दस को 10 से भाग दिया तो माइनस एक, पच्चीस में से 25 गए तो जीरो, पैंतीस में से 25 घटाए तो 10, इसको भाग दिया तो एक, पैंतालीस में से 25 घटाए तो कितने, दो। अब क्या करेंगे, हर एफ आई को डी आई में गुणा करेंगे। एफ आई को डी आई में गुणा किया तो माइनस दस, माइनस आठ, जीरो, सोलह और बारह। क्लियर है? अब इनको जोड़ दो यार, ठीक है। जोड़ने पे कितना आएगा, माइनस दस और माइनस आठ, माइनस अठारह, सोलह के साथ जुड़ेंगे तो माइनस दो बाकी रह जाएगा, बारह के साथ जुड़ने पर ये दस दे देंगे। सो क्लियरली आपके सामने जो एफ I D I का योग मिला है, सारे एफ I D I का योग जो मिला है वो मिला है दस के बराबर। ये कुछ कुछ चीजें नोट करते जाना क्योंकि इनकी आवश्यकता हमें पड़ती जाएगी जब आप कल्पित माध्य निकालेंगे, है ना। कल्पित माध्य के अलावा जब आप प्रसरण निकालेंगे तब भी आवश्यकता पड़ेगी। तो चलिए अपन निकालते हैं माध्य। क्या होता है माध्य? कल्पित माध्य विधि से कल्पित माध्य अपन निकाल रहे हैं, वो होता है ए प्लस सारे एफ आई को डी आई में गुणा कर दो, योग निकाल लो और एच बटा एन कर दो, यही होता है। ए का मतलब आपने जो कल्पित माध्य माना था 25, एफ आई का डी आई में गुणा 10, एच का मतलब भी 10 और ये मिला 50, है ना। एन का मान 50, 10 10 100, 100 को आपने से 50 मतलब 100 बटा दो किया तो कितना आया, या 100 बटा 50 किया तो 2, तो माध्य आना चाहिए 27, पच्चीस, पच्चीस प्लस दो। तो चलिए माध्य का मान कितना आया, माध्य का मान 27। This is the first answer that we have to write. Correct है क्या? बोलो बराबर, सही है। चलिए ये है माध्य। अब निकाला जाए प्रसरण।
तो प्रसरण का एक छोटा सा सूत्र होता है। प्रसरण क्या होता है, आप इसे रो का वर्ग कह सकते हैं और फॉर्मूले के हिसाब से एक बटा एन का वर्ग, साथ में यहां पर एन और उसके बाद सिग्मा एफ आई, उसमें डी आई का वर्ग करके लिखोगे और उसके बाद एफ I D I को एक साथ लिख के वर्ग कर दोगे। तो हमने ये तो निकाल लिया एफ I D I, वो तो रख देंगे, लेकिन एफ आई का डी आई में गुणा और करना पड़ेगा। तो एफ आई का डी आई में गुणा मतलब इस एफ I D I को एक बार फिर से इसमें गुणा कर दो, या तो डी आई का वर्ग निकालो और एफ आई में गुणा करो, मतलब इसका वर्ग निकाल के इसमें गुणा करो, बात सेम है, या फिर इन दोनों का गुणा कर दो, क्योंकि एफ I D I के साथ डी आई गुणा होगा तो डी आई का वर्ग हो जाएगा। ये इजी है, सस्ता पड़ेगा। माइनस दो और माइनस दस बीस, माइनस आठ और माइनस एक आठ, जीरो, सोलह और चौबीस, है ना। तो ठीक है, चौबीस सोलह चालीस, चालीस बीस साठ और साठ आठ अड़सठ, सिक्सटी एट। तो आपके सामने जो जरूरत की एक चीज थी, जिसका मत, जो मतलब आपको चाहिए था, वो था आपने निकाला कि जितना भी एफ आई है, अगर मैं उसका डी आई के वर्ग में गुणा करता हूं तो वो अड़सठ आएगा। कितना? सिक्सटी एट। बस रख दो यार सारे मान, है ना, बाकी सब मान तो आपके पास है ना। तो रो का वर्ग बराबर एक बटा एन का वर्ग मतलब पचास का वर्ग, साथ में एन की जगह पचास, F I D I, F I D I का वर्ग सिक्सटी एट माइनस ये है दस और दस का वर्ग, ये रहा यहां पे, है ना जी। तो आ, रो का वर्ग एक बटा पचास का वर्ग, है ना, और ये तो है पचास गुणा सिक्सटी एट माइनस सौ। चाहो तो यहां से पचास को बाहर निकाल सकते हो। अगर पचास को बाहर निकालोगे तो रो का वर्ग बराबर एक बटा पचास का वर्ग, पचास को बाहर निकाला तो पचास और यहां अड़सठ माइनस दो छाछठ। तो आपके सामने रो का वर्ग बचेगा, पचास से पचास गए सिक्सटी सिक्स बाय फिफ्टी, दो से काट दो चाहो तो, तो रो का जो वर्ग है वो है तैंतीस डिवाइड बाय ट्वेंटी फाइव। ये है आपका प्रसरण। उसी तरीके से निकला जिस तरीके से हमने पहले निकाला था, पहले कैलकुलेट किया था। I hope everything is clear now. आपको यहां पर भी कोई समस्या, कोई परेशानी नहीं है। अगर है तो आप कमेंट कर सकते हैं, उसका जवाब आपको दिया जाएगा। तो बस मतलब अपने को क्या करना है, इनकी जो टेबल है उससे वेरीफाई एक बार जरूर कर लेना है। तो हमारा ये 68 आया है, 68 आया है, एफ I D I 10 आया था, बाकी सब सही है, अपन ने कहीं पर भी अपनी टेबल में कोई मिस्टेक नहीं की है। डन है, क्लियर है। तो इस तरह से प्रश्न नंबर 8 भी I think समाप्त होता हुआ है ना। प्रश्न नंबर 8 ही है, प्रश्न नंबर 8।
नौवें प्रश्न पर चलते हैं। नौवां प्रश्न कहता है कि लघु विधि द्वारा माध्य, प्रसरण व मानक विचलन ज्ञात कीजिए। अब यहां लघु विधि लगाने में कोई दिक्कत नहीं है, आप देख लो टेबल जैसी है वैसी है, लेकिन पता है यहां उलझन कहां है? इनके मध्य बिंदु में 70 और 75 का मध्य बिंदु 72.5, 75 और 80 का मध्य बिंदु, ये जो वर्ग दिए ना 77.5, 80 और 85 का मध्य बिंदु 82.5। तो यहां दशमलव आ रहा है, है ना। तो अब आपको लघु विधि द्वारा लिखा है ना, तो आपको लघु विधि की उपयोगिता पता चलेगी कि वास्तव में ये लघु विधि क्यों जरूरी है। हालांकि अभी इतने सवालों में चल तो गई होगी उपयोगिता क्यों है, पर एक बार फिर से इसी टेबल का उपयोग करते हुए, हालांकि हो सकता है यहां डेटा ज्यादा हो तो कैलकुलेशन हमें फिर से करना पड़े, सारी चीजों की परिभाषा फिर से लिखी जाएगी ऐसी कुछ। ये भी 10 और ये 50, ठीक है। सो चलिए शुरू करते हैं। हाँ, मैं यहां से थोड़ा सा, ठीक है। तो क्या क्या एंट्रीज है यार, कितनी है? 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 9 एंट्रीज हैं। 70 से 75 से लेके 115 तक, 5-5 का अंतराल है। लिखा जाएगी क्या यहाँ पे, देखते हैं। 70 टू 75, उसके बाद 75 टू 80, 80 टू 85, I hope कि लिखा जाए यार। 85 से 90, 90 से 95, 95 से 100, 100 से 105, 105 से 110 और 110 से 115। इतना ही था क्या? 110 से 115 आखिरी एंट्री थी, बहुत सही रहा। 3 4 7 7, उसके बाद एफ आई लिख लेते हैं, 3 इसकी 4 7 7, उसके बाद 15 9 6 6 3, उसके बाद है 15 9 6 6 और 3। इस तरह से आपके सामने एफ आई हो जाते हैं। अब सारे एफ आई का योग 7 14 21, 21 और 15 36, 36 और 9 44, 44 और 6 पचास, छप्पन और फिफ्टी नाइन। I hope ऐसा ना आए, ये फिफ्टी नाइन नहीं होना चाहिए यहां पर, है ना। तीन चार सात, सात सात चौदह, चौदह और पंद्रह, सात सात चौदह, चौदह और सात इक्कीस, इक्कीस और पंद्रह छत्तीस, छत्तीस और नौ चवालीस, चवालीस और छह पचास, पचास और नौ मिला के फिफ्टी नाइन। तो एक बार इनकी टेबल से अपन वेरीफाई कर लेते हैं कि क्या ये ऐसा ही है। सिक्सटी आ रहा है, मतलब हम कहीं ना कहीं जोड़ने में गलती कर रहे हैं। एक बार फिर से अपन जोड़ेंगे जरूर अगर ऐसा हो रहा है तो, है ना। चलिए देखते हैं एक बार फिर से। सात दूनी चौदह, चौदह और ये दोनों मिला के सात, इक्कीस, इक्कीस और पंद्रह, इक्कीस दस इकतीस, इकतीस और छत्तीस, छत्तीस और नौ पैंतालीस, चवालीस नहीं, इक्यावन, इक्यावन और से बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर सिक्सटी आ रहा है, फिफ्टी नाइन नहीं, बिल्कुल सही है। छोटा सा अपन एक कैलकुलेशन में मिस्टेक कर रहे थे कि छत्तीस और नौ पैंतालीस होते हैं ना, चवालीस नहीं। ओके, चलिए इनका मध्य बिंदु निकालते हैं। पचहत्तर और सत्तर का मध्य बिंदु सेवेंटी टू पॉइंट फाइव, उसके बाद सेवेंटी सेवन पॉइंट फाइव, फिर एटी टू पॉइंट फाइव, फिर एटी सेवन पॉइंट फाइव, फिर आएगा नाइंटी टू पॉइंट फाइव, फिर आएगा नाइंटी सेवन पॉइंट फाइव, फिर आएगा एक सौ दो दशमलव पांच, फिर आएगा एक सौ सात दशमलव पांच और अंतिम में एक सौ बारह दशमलव पांच। अब हमें यहां पर आप देख सकते हैं कि यदि मैं सीधा सीधा माध्य निकालता, इसका इसमें गुणा, इसका इसमें गुणा, इसका इसमें गुणा, और ऐसे हमने बहुत से सवाल किए जहां कैलकुलेशन बहुत ज्यादा हो चुका था, इसीलिए लघु विधि हमारे काम में आएगी। तो लघु विधि निकालने के लिए सबसे पहले हम डी आई को परिभाषित करेंगे, और डी आई को परिभाषित करने के लिए आपका जो मन करे जिसमें से वो आप कल्पित माध्य ले सकते हैं। मेरी नजर 92.5 पे जा रही है, मैं कल्पित माध्य को 92.5 लेने की कोशिश करूंगा। तो सबसे पहले कुछ कुछ चीजें आपको मिल चुकी है, उनको लिख लो, है ना। पहली चीज तो आपको यह मिली कि जितना भी एफ आई है उसका योग, जिसे आप एन कहते हैं, वो 60 के बराबर आ चुका है। दूसरा, माना एक ए नाम की संख्या है, ए बराबर 92.5 कल्पित माध्य है। कल्पित मतलब कल्पना में है कि यह माध्य होना चाहिए, कल्पित माध्य है। और उसके बाद आप देखेंगे कि इस पूरे डेटा में h कितना है, मतलब अंतर कितना है, पांच पांच का। तो आपने h नाम की एक संख्या ले ली एवं h नाम की एक संख्या है जो कि पांच के बराबर है।
क्या है? H बराबर पांच है। तो अब आप निकालने जा रहे हैं यहां पर इस विधि में कल्पित माध्य विधि से di, है ना। हम क्या निकालने जा रहे हैं, चूंकि अपन एक di नाम की संख्या परिभाषित करते हैं। Di का मतलब है हर डेटा में से आप कल्पित माध्य बटा h करते हैं। कल्पित माध्य 92.5 है, h का मान 5 है। तो di की परिभाषा में आप लिख देंगे कि xi में से मैं 92.5 लूंगा, मतलब घटाऊंगा और भाग दे दूंगा 5 से। तो 72.5 में से 92.5 गए तो 20, 20 बटा 4, 5, 4 पर ऋणात्मक चिन्ह के साथ 77 बटा 5 गए तो माइनस तीन। अब तो मैं इसको सीधा सीधा भी बता सकता हूं आप लोगों को, कैलकुलेशन जो है वो ऐसे ही आ रहे हैं सबके सब, क्योंकि जो अंतराल है वो समान है और समान अंतराल में यही अंतर आएगा। अब एफ आई का डी आई में देखो, एक्स आई हट गया पूरी पिक्चर से, एफ आई का डी आई में गुणा फटाफट करके बताओ क्या आएगा। अभी हम हर एफ आई को डी आई में गुणा करेंगे तो माइनस तीन और माइनस चार माइनस ट्वेल्व, ये भी माइनस ट्वेल्व, और उसके बाद ये माइनस फोर्टीन और ये माइनस सेवन, उसके बाद जीरो, उसके बाद नौ और बारह, उसके बाद अठारह और फिर बारह। क्लियर है क्या? अब देखो क्या क्या मतलब बेसिकली आप इनको जोड़ना है, तो ये दो बारह और ये दो बारह कैंसिल, अठारह इस अठारह से चार बना देगा, ये चौदह और अठारह बन के चार बन जाएंगे, सात और नौ ये भी दोनों पॉजिटिव है तो छह बचेगा बस, ये सीधा सीधा कितना छह। तो चलिए माध्य निकाल लेते हैं। फिर आपके सामने एक और नई चीज आ गई है जो कि है सिग्मा हर एफ आई का डी आई में गुणा, जो कि छह के बराबर। ओके, तो अपन निकाल लेते हैं माध्य, किस विधि से? कल्पित माध्य विधि से, जो कि अपन ने लिखा है यहां पर, कल्पित माध्य विधि से, अज्यूम्ड मीन मेथड इसको अंग्रेजी में कहा जाता है। माध्य जिसे आप x कह सकते हैं, x बार कह सकते हैं ना, x नहीं x बार। X बार मतलब कुछ ऐसा a प्लस h का sigma F F I D I में गुणा भाग दे दीजिए आप n से। N का मतलब 60, a का मतलब 92.5, तो 92.5 प्लस h पांच के बराबर, एन का मतलब साठ और उसके बाद एफ I D I छह, तो पांच गुणा छह बटा साठ, तो भाई साहब पांच छका तीस, तीस को साठ में गया तो पॉइंट फाइव, तो यह आ जाएगा एक्स बार आपका 92 प्लस या 92.5 plus 0.5 that should be equal to X bar का मान 93। मतलब जो माध्य है वो थोड़ा सा ऐसा कुछ मिला, ठीक है, हमें इससे कोई दिक्कत नहीं है। हमें दिक्कत है तो इस बात से कि अब हम प्रसरण निकालने जा रहे हैं और प्रसरण निकालते समय हमारे पास छोटा सा फॉर्मूला हमने याद रख लिया है। प्रसरण निकालने में छोटा सा फॉर्मूला क्या है कि सबसे पहले n का वर्ग निकालो और n के वर्ग निकालने के बाद n में जितना भी fi का आप di में गुणा या di के वर्ग में गुणा करेंगे वो, और fi di का वर्ग करके घटा देना है उसको। Fi di अपने पास है, अब fi का di में मतलब di में गुणा एक बार फिर से करना है, ये चीज निकालनी है। तो मैंने बता दिया कि इन दोनों का गुणा कर दो, आसानी से आंसर आ जाएगा। बारह चौक अड़तालीस, फोर्टी एट, बारह तिया छत्तीस, ठीक है, अट्ठाईस और ये सात, बाकी जीरो, नौ, चौबीस, अठारह दूना छत्तीस, अठारह तिया चौवन और फिर बारह चौक अड़तालीस। तो बस जोड़ो यार अब कितना आता है, है ना। देखो अपन फटाफट कैलकुलेट करते हैं। यहां से ये जो आठ है ना, इसको इसमें दे दो प्लस टू, इसमें दे दो प्लस चार और इसमें दे दो प्लस टू, आठ खत्म, ये हो गए अड़तालीस की जगह चालीस, और ये हुए पचास, ये हुए चालीस और ये हुए तीस। अब जोड़ो फटाफट, ठीक है, पचास चालीस नब्बे, नब्बे तीस एक सौ बीस, एक सौ बीस और चालीस एक सौ साठ, यहां तक कहानी खत्म खत्म। अब उसके बाद एक सौ साठ में इसको पचास प्लस चार लिख दो, तो एक सौ साठ में पचास जोड़ा तो दो सौ दस, दो सौ दस में इसको बीस प्लस चार लिख दो तो दो सौ तीस। अब क्या क्या बचा है जोड़ना, सात नौ चार और चार आठ, ठीक, तो दो सौ तीस में चार जोड़ा तो दो सौ अड़तीस, अड़तीस में सात जोड़ा तो पैंतालीस, पैंतालीस में नौ जोड़ा तो चौवन, तो 254 शुड बी द आंसर. ठीक है, देखेंगे क्या कैलकुलेशन है, लेकिन हमारे पास इतना कैलकुलेशन तो भी 254 के आसपास आया है। अब 254 के पास पास आगे बढ़ते हैं और यहां पर चेक करते हैं हमें किस किस की जरूरत थी। हमें बस ये लास्ट वाले या इसकी जरूरत थी, हम इसको निकाल चुके हैं। एफ आई का यदि डी आई में वर्ग किया जाएगा तो 254 आना चाहिए। तो क्या मैं यहां से लिख दूं, अब हमें चाहिए रो का वर्ग कुछ इस तरह से एक बटा एन, एन का मान कितना साठ, तो साठ का वर्ग, साथ में ये भी साठ, उसके बाद 254, बहुत अच्छी बात है। और ये भाई साहब छह के बराबर थे तो छह का वर्ग। क्लियर है क्या? क्लियर है।
254 में अगर आपको 6 दिखता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं दिखता है तो कोई बात नहीं। आप अगर चाहें तो यहां से 10 बाहर निकाल सकते हैं, यहां 6 है, यहां से भी 6 है, 6 बाहर निकलेगा। तो रो का वर्ग बराबर एक बटा साठ का वर्ग गुणा छह, और यहां से छह बाहर गया तो two five four zero minus six यहां से आपका आंसर बचना चाहिए। आप लोग चेक कर सकते हैं। छह का वर्ग चला गया तो देखो ये गया ना, तो छह से छह कटा, तो यहां पर आपके सामने रह जाएगा 600। 600 क्यों? क्योंकि 60 का वर्ग 3600 है, 6 गया तो 600। और यहां पर अगर काटोगे तो two five three six three four not six, तो ये आपका आंसर है। अब ये कट रहा है वैसे दो से, अपने लिए इतना भी ठीक है, अगर तीन से कटे तो सोच सकते हैं। अगर ये तीन से कटेगा तो अच्छी बात है, नहीं कटेगा तो फिर दो से काट के कोई खास मतलब नहीं है। दो और सात पांच, पांच और मतलब पांच दो सात, सात तीन दस और चार चौदह। अगर अंकों का योग तीन से विभाजित नहीं है तो वो संख्या भी तीन से विभाजित नहीं है। तो अपन सीधा सीधा लिखो कि रो का जो वर्ग है वो पच्चीस चौंतीस डिवाइड बाय सिक्स हंड्रेड है। यही आपका प्रसरण था। प्रश्न में मानक विचलन भी बोला था क्या? मानक विचलन, तो इसे तो यही निकाल दो। मानक विचलन क्या होता है? अच्छा यहां नहीं निकाल सकते अपन, आ, कुछ वेरिफिकेशन भी करते हैं टेबल से, चीजें दिखेगी नहीं बाद में। तो अपन मानक विचलन को भी यहां से निकाल सकते हैं। मानक विचलन क्या होगा? मानक विचलन, स्टैंडर्ड डेविएशन, जिसे आप एसडी कह सकते हो। ये क्या होता है? इसको निरूपित रो से करते हैं। रो का मतलब जो रो का वर्ग आपने निकाला उससे, रो के वर्ग का मतलब प्रसरण होता है, इसलिए इसको प्रसरण का वर्गमूल भी कहा जाता है। मैंने क्या गलती से यहां पर वर्गमूल डाला था? नहीं डाला था। 25 34 डिवाइड बाय 600, तो आपका प्रसरण या मानक विचलन स्टैंडर्ड डेविएशन जो है वो आ जाएगा 25 34 डिवाइड बाय 600 का वर्गमूल। ये हो गए आपका answer number one, that is मानक विचलन, या आंसर नंबर टू दैट इज प्रसरण। और यहां पर आपको माध्य निकालना था जो कि आंसर नंबर तीन है। पहले ये निकाला, बाद में वो निकाला, बाद में मानक विचलन निकाला गया। इस प्रकार ये प्रश्न क्लियर हो जाता है, समाप्त हो जाता है। अगर यहां कोई दिक्कत है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, क्योंकि दिक्कतें तो होगी, ऐसे कैलकुलेशन में सवालों में दिक्कतें तो होगी, उनसे घबराना नहीं। लेकिन चलिए मूव करते हैं यार। ये हमारी टेबल थी, इस टेबल को हम हटाएंगे नहीं, बहुत अच्छी सी बनी है, लाइन वाइन ठीक है, तो अगले प्रश्न में काम में ले लेंगे यदि अगला प्रश्न इसमें है तो। हमारा आखिरी का जवाब दो सौ चौवन था, बिल्कुल सही है।
चलिए अगला सवाल है कि एक डिजाइन में बनाए गए वृत्तों के व्यास नीचे दिए गए हैं सेंटीमीटर में। ठीक है, मतलब एक डिजाइन में बनाए गए वृत्तों के व्यास, मतलब कोई डिजाइन बनती ना सर्कल से कि अपन ने एक वृत्त को लिया, फिर दूसरे वृत्त को लिया, फिर तीसरे वृत्त को लिया, फिर एक गोला यहां लगा दिया, एक गोला यहां लगा दिया, एक गोला यहां लगा दिया, एक गोला यहां, तो ये एक डिजाइन बन गई। ठीक है, तो ऐसी एक डिजाइन है, उसमें वृत्त लिए गए हैं। कैसे कैसे वृत्त लिए, तो 33 से 36 की जो रेडियस है, मतलब व्यास है, ठीक है, मिलीमीटर में व्यास मतलब डायमीटर, तो 33 से 36 का जो डायमीटर है उसमें 15, आपको 15 वृत्तों की आवश्यकता पड़ी। 37 से 40 में 17 वृत्तों की आवश्यकता पड़ी, 41 से 44 में 21 वृत्तों की, 45 से 48 में 22 वृत्तों की और 39 से 52 में 25 वृत्तों की आवश्यकता पड़ी। प्रश्न में है कि वृत्त के व्यासों का मानक विचलन व माध्य व्यास ज्ञात कीजिए। मतलब आपको इस टेबल में मानक विचलन और माध्य निकालना है, बात खत्म। तो करें हल सवाल को। हल करने के लिए पहले ये देखिए कि डेटा किस तरह का है। ठीक है, तो सर ये जो डेटा है वो वर्गीकृत डेटा है, है क्या? हाँ है तो सही, लेकिन सतत नहीं है। सर ऐसा डेटा तो सतत होता था, आप कैसे बोल रहे हो सतत नहीं है? क्या ये डेटा सतत है? अगर वर्ग में है तो क्या ये सतत है? पहले तो ये बताइए, जो डेटा आपको दिख रहा है अगर ये वर्ग में है तो क्या ये सतत है? सतत होने का मतलब 10 से लेकर 20 गया, 20 से लेकर 30 गया, वो यहां नहीं है, है ना। सीधी सी बात है, ये जो प्रश्न है ये इसके जैसा ही हल होगा। यहां पर भी ऐसे ही अंतराल था पुराने सवाल में, यहां पर भी अंतराल समान है, लेकिन यहां पर जो वर्ग है या जो अंतराल है वो सतत नहीं है, क्योंकि देखिए शुरुआत हुई है 33 से, खत्म हुआ है 36 पे। पहला जो वर्ग है वो 33 से शुरू होकर 36 पे खत्म हुआ है, पर अगला वर्ग 37 से शुरू हुआ है, उसको 36 से शुरू होना चाहिए। अब जिस वर्ग का व्यास अगर 35.5 हुआ या 36.5 हुआ तो वो इसमें आएगा कि इसमें आएगा, क्योंकि 36 से बाहर इसमें है, लेकिन यहां से 37 से शुरुआत है। वैसे ही 40.5 वाला किधर जाएगा, 44.5 वाला कहां जाएगा, 48.5 वाला किधर जाएगा। तो ये जो अंतराल है वो सतत नहीं है, हमें पहले इन्हें सतत बनाना होगा। कैसे बनाते हैं आपको विधि पता है, सिंपल सी बात है। ये 36 है, ये 37 है, दोनों के बीच का अंतर एक है, है ना। तो अपन ने 37 माइनस छत्तीस किया, डिवाइड बाय टू कर दिया, ठीक है। मतलब क्या होता है कि एच जो अपर लिमिट होती है 37, उसमें से पुरानी वाली लोअर लिमिट घटा के आधा कर दो। ज्यादा इसमें ज्यादा जानने की जाने की आवश्यकता नहीं है, सीधी सीधी बात है। इसे आधा बढ़ाओ, इसे आधा कम कर दो, इसे आधा बढ़ाओ, इसे आधा कम कर दो, इसे आधा बढ़ाओ, इसे आधा कम कर दो, सबको आधा बढ़ाओ आधा कम कर दो। तो अग्नि जो टेबल है अपनी वो कुछ इस तरह से बनेगी। कैलकुलेशन थोड़े से यहां पर मे बी चेंज होंगे और होंगे ही सही यार।
एफआई का जोड़ भी हटेगा और अभी कैलकुलेशन भी हटेगा। इनके मध्य बिंदु पे कोई असर नहीं पड़ेगा, देख लेना, मध्य बिंदु पे कोई असर नहीं पड़ेगा। और मध्य बिंदु पे असर नहीं पड़ेगा तो आंसर पे भी असर नहीं पड़ेगा, भले आप इनको पॉइंट फाइव बढ़ाओ या मत बढ़ाओ। पर चूंकि हमें जो टेबल बनाते हैं उसमें अंतराल सतत चाहिए, इसलिए उनके जो इंटरवल है उनको बढ़ाने घटाने पड़ेंगे। तो जो 33 वाले इंटरवल है, मतलब जो पहले पहले है ना, 33 के बाद 37, 41, ये जो इंटरवल है आपको दिए गए हैं यहां पर, इनमें आपको आधा आधा कम करना है। मतलब 33 हो जाएगा बत्तीस दशमलव पांच, सैंतीस हो जाएगा छत्तीस दशमलव पांच, इकतालीस हो जाएगा चालीस दशमलव पांच। तो बत्तीस को तो तैंतीस को तो आपने लिख दिया बत्तीस दशमलव पांच, सैंतीस को लिखा छत्तीस दशमलव पांच, इकतालीस को लिखा चालीस दशमलव पांच, यही किया। उसके बाद पैंतालीस को चवालीस दशमलव पांच और ये अड़तालीस दशमलव पांच, तो ये तो हुआ 44.5 और ये 48.5। इस टेबल को बनाने में मैं थोड़ा फ्रेम आउट भी हो जाता हूं। उसके बाद जो बाद वाले अंतराल हैं इन सभी में आपको आधा आधा बढ़ाना पड़ेगा। तो 36 हो जाएगा छत्तीस दशमलव पांच, चालीस हो जाएगा चालीस दशमलव पांच। तो देखिए ये तो हुआ छत्तीस दशमलव पांच, दूसरा वाला अंतराल था चालीस दशमलव पांच, तो चालीस तो वो चालीस दशमलव पांच, ये चौवालीस था तो चवालीस दशमलव पांच हो जाएगा, आधा आधा बढ़ाते जाओ, चवालीस दशमलव पांच, अड़तालीस दशमलव और बावन दशमलव, तो ये हुआ अड़तालीस दशमलव पांच और ये हुआ बावन दशमलव पांच। नाउ टेल मी कि इस प्रश्न में क्या आपने डेटा को सतत बना दिया? पूरी तरह से बना दिया। अब बात कर लेते हैं इनके एफआई के बारे में। एफआई मतलब पंद्रह, सत्रह, इक्कीस, बाईस, पच्चीस, पंद्रह, सत्रह, इक्कीस, बाईस और पच्चीस। अब इनका मध्य बिंदु निकाल, पहले इन, इनको जोड़ लेते हैं, सारी डेटा कितनी है, मतलब सारा एफआई कितना है, ठीक है। तो पंद्रह और पच्चीस चालीस, चालीस और बाईस सिक्सटी टू, सिक्सटी टू और ट्वेंटी वन एटी थ्री, एटी थ्री और सत्रह सौ हो गए। तो एफआई का जो जोड़ है वो सौ आया है इस प्रश्न में, है ना। पहली चीज हमें मिली, क्या मिली कि जितनी भी एफआई है उसका जो जोड़ आया है वो सौ आया है। ये सबसे पहले मिलने वाली चीज है, सारे एफआई का जोड़ आया सौ के बराबर। आवश्यकता पड़ती है इसकी प्रश्न में, पड़ती है, हल करते समय पड़ती है, पड़ती है।
दूसरा, दूसरा क्या, अभी तो टेबल पर ही चलेंगे अपन, ठीक है। अब उसके बाद मध्य बिंदु निकालेंगे, तो इसका मध्य बिंदु निकालो या इसका मध्य बिंदु निकालो, बात बराबर है। 33 और 36 का मध्य बिंदु या फिर इन दोनों को जोड़ के इनका मध्य बिंदु निकाल लो, ठीक है। जैसे आपने 32 और 36 को जोड़ा, ठीक है, या 32 और 36 और उसके बाद 0.5 को जोड़ा, तो 32 36 हुए 68, 68 और 0.5 मिला के कितने हो गए 69, ठीक है। तो ये हो जाएगा 69 मतलब 34.5। इस मतलब इन दोनों का मध्य बिंदु निकालोगे तो भी सेम आएगा। कितना आएगा, 33 प्लस 36 डिवाइड बाय 2। मध्य बिंदु ऐसे ही निकालते हैं, तो ये आ जाएगा 69 डिवाइड बाय 2 मतलब 34 डिवाइड बाय 5, 34.5 है ना, ठीक है। तो यहां से पहला मध्य बिंदु मिला 34.5, कितना, चौंतीस दशमलव पांच, थर्टी फाइव पॉइंट फाइव या 34.5। उसके बाद 36 और 40 के मध्य का बिंदु है 36, 37, 38, 38 और 38.5। क्या मैं क्लियर हूं? मतलब ठीक है। उसके बाद अंतराल जो है ना वो चार चार का है, चाहो तो यहां जोड़ सकते हो बयालीस दशमलव पांच, ठीक है। उसके बाद तिरालीस दशमलव या फिर बयालीस के बाद आ जाएगा छियालीस दशमलव पांच और फिर उसके बाद इसके अंतराल में आ जाएगा पचास दशमलव पांच। हमने जो मध्य बिंदु निकाले हैं वो क्लियर है अभी तक, तो क्लियर है ना? देख लो यार, अगर इसे वेरीफाई करना चाहते हो तो कर भी सकते हो। सैंतीस और चालीस का आधा, सैंतीस प्लस चालीस सेवेंटी सेवन, सेवेंटी सेवन का आधा, तो सेवेंटी सेवन से एक कम करोगे तो सेवेंटी सिक्स, सेवेंटी सिक्स अड़तीस का डबल होता है तो अड़तीस दशमलव पांच। यहां करोगे तो एटी फाइव आ जाएगा। एटी फोर, एटी फोर किसका डबल होता है, बयालीस का, तो बयालीस दशमलव पांच आ जाएगा, वही अपन लिख रहे हैं, बाकी चार चार जोड़ते जा रहे हैं ना। अब आपको दिख गया होगा कि कल्पित माध्य में इसे मान सकता हूं, माध्य निकालना पड़ेगा, डीआई निकालना पड़ेगा, डीआई के लिए माध्य निकालना है। तो हमने यहां पर माना कि ये कल्पित माध्य है, माना अपन विधि कौन सी अप्लाई कर रहे हैं, कल्पित माध्य विधि। कल्पित माध्य विधि किसके लिए निकाली जाती है, माध्य के लिए निकाली जाती है। तो कल्पित माध्य विधि का प्रयोग अपन करेंगे और अपन मान लेंगे कि ए नाम की एक संख्या है जो कि है कल्पित माध्य, जिसका मान होना चाहिए बयालीस दशमलव पांच।
है ना, हमने इसे कल्पित माध्य माना है। अंतराल कितना है इनके बीच में? चार चार का, चार चार का अंतर है, तो उसी अंतर को अपन ने h मान लिया, h बराबर चार। अब हम निकालने जा रहे हैं एक di नाम की संख्या। तो di की परिभाषा क्या है कि हर डेटा में से मैं a को घटाऊंगा और भाग दे दूंगा h से। तो di की परिभाषा में यहां पर तो xi रहेगा, लेकिन यहां पर हो जाएगा बयालीस दशमलव पांच और उसको आपने भाग देना है पांच से, पांच से नहीं चार से, क्योंकि आपका जो h है वो चार है, है ना। h किसके बराबर है? चार के बराबर है, तो आप चार से भाग दे देंगे यहां पर। ओके फाइन है। तो आ, चौंतीस में से बयालीस गए, दशमलव पांच तो दशमलव पांच को उड़ाता जाएगा। बयालीस में से चौंतीस गए तो आठ, भाग दिया चार से तो दो, माइनस दो, माइनस एक, जीरो, एक और दो। एफ आई का डी आई में मतलब इसका इसमें गुणा किया तो पंद्रह का माइनस दो में गुणा माइनस तीस, सत्रह का माइनस एक में गुणा माइनस सत्रह, जीरो, बाईस का एक में गुणा बाईस, पच्चीस का दो में गुणा पचास। कैलकुलेशन इजी है, ठीक है। माइनस तीस पचास को खत्म करेगा, बचेंगे बीस, ये बीस सत्रह को खत्म करेगा, बचेगा तीन, तीन और बाईस मिलके पच्चीस, ये कितना आया? पच्चीस आया। एफ I D I आपके सामने कितना आया? पच्चीस आया। तो आपने कैलकुलेशन किया, आपको क्या मिला कि हमें मिला एफ I D I पच्चीस के बराबर। ये दोनों आने के बाद आप यहां से माध्य तो निकाल सकते हैं, चाहो तो रुक जाओ, नहीं तो माध्य निकाल सकते हो, चिंता की बात नहीं है, है ना। माध्य मतलब जरूरत माध्य की अगली टेबल में नहीं है। चाहो तो एक काम करते हैं, इसे भी अपन पहले इसे भी कैलकुलेट कर लेते हैं। इस एफ I D I का इसमें गुणा करोगे तो एफ I D I का वर्ग मिल जाएगा, तो तीस का दो में गुणा किया तो साठ मिल जाएगा, धनात्मक चिन्ह आ जाएगा, ये सत्रह हो जाएगा, ये जीरो, ये बाईस और ये हो जाएगा सौ। ठीक, तो सौ और साठ, एक सौ साठ, एक सौ साठ और बाईस, वन एटी टू, वन एटी टू में सत्रह जोड़ा तो वन नाइनटी नाइन, कितना? वन नाइनटी नाइन। काश ये दो सौ हो जाता। ये अठारह नहीं दिया है क्या? नहीं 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 नहीं, ठीक है, चलो फिर कुछ नहीं कर सकते हम लोग। क्लियर है? तो ये हुआ दो सौ, ठीक है। अब हम मतलब वन नाइनटी नाइन, तो आपके पास एक नई चीज भी मिली है, एफ I D I का वर्ग। यहां से आपको मिलता है सिग्मा एफ I D I का वर्ग, जो कि है वन नाइनटी नाइन। अब आपको इन सभी की आवश्यकता थी क्या? बिल्कुल थी। आपको प्रश्न में क्या क्या पूछा है? मानक, मानक विचलन और माध्य। तो चलिए माध्य निकालने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले आ, ठीक है, माध्य, माध्य का सूत्र क्या होता है? कल्पित माध्य विधि से अपन ने पहले लिख दिया कि अपन कल्पित माध्य विधि का प्रयोग कर रहे हैं। यह होता है ए प्लस जो भी आपके पास एच है उसको आप एफ I D I में गुणा करके भाग दे दीजिए एन से। तो ए तो आपके पास है, बिल्कुल है। आ, ए का मतलब बयालीस दशमलव पांच, तो ये तो मिला बयालीस दशमलव पांच प्लस एच, एच का मान चार, एन का मान सौ और इसका मान पच्चीस, तो ये बटा सौ भी मिला। तो पच्चीस चौक सौ, सौ बटा सौ, तो ये मिला बयालीस दशमलव पांच प्लस एक, तो माध्य का मान आया तिरालीस दशमलव पांच, forty three point five is the mean. Second case, अब हम क्या निकालने जाएंगे? अब हम निकालने जाएंगे प्रसरण। माध्य निकला निकला, अभी निकलेगा प्रसरण। प्रसरण के लिए क्या करेंगे? प्रसरण के लिए एक बटा एन का वर्ग करेंगे, उसके साथ हम यहां पर लिख देंगे कि एन में मैंने सिग्मा एफ I D I का वर्ग लिखा है, माइनस एफ I D I का जो सिग्मा निकाला था उसका वर्ग करूंगा। डन है? सो एक बटा एन, एन का मतलब सौ, तो प्रसरण को अपन रो का वर्ग लिखते हैं ना, ये रो का वर्ग। तो प्रसरण को रो का वर्ग लिखा तो यहां से रो का वर्ग कैसे मिलेगा? वन बाय हंड्रेड का स्क्वायर, उसके बाद हंड्रेड, एफ I D I का वर्ग one ninety nine, one ninety nine minus twenty five का वर्ग। अब मैं आपको एक बात बताता हूं, सौ के साथ 25 का वर्ग कॉमन लिया जा सकता है, मतलब यहां से भी 25 और यहां से भी 25, जितना कॉमन लोगे उतना अच्छा रहेगा। तो अगर आपने यहां से भी 25 और 25 बाहर निकाल लिया तो यहां तो 25 बाई हंड्रेड का स्क्वायर हो जाएगा, साथ में यहां पर बच जाएगा चार, चार का 199 में गुणा करना, आप 200 का चार में गुणा करके 800 लाते हो, उसमें चार कम कर दो तो 796, उसमें से आपने 25 को कम कर दिया, ठीक। तो यहां पर तो हुआ रो का वर्ग बराबर 25 को 100 से कैंसिल किया तो यहां पर बच जाएगा 400, क्योंकि 125 से कैंसिल होके 4 बना देगा, बाकी दूसरा 100 तो है। और यहां पर 796 में से गया तो यह बचेगा 7, 7 और 1। तो आपके सामने रो, रो का वर्ग मतलब प्रसरण आ जाना चाहिए। इसे ऐसा प्रसरण करके भी लिख सकते हैं अपन कि रो के वर्ग का मतलब है प्रसरण, और प्रसरण हो जाएगा सात सात एक बटा चार सौ। कितना हो जाएगा? सात सात एक बटा चार सौ। तो सात सात एक बटा चार सौ प्रसरण है। आप फटाफट वेरीफाई करके बताइए कि मानक विचलन क्या होगा। सो ये आ जाएगा seven seven one by forty, या 400, ये है प्रसरण, बिल्कुल सही है। और यहीं पर आपको निकालना है मानक विचलन, तो मानक विचलन कितना होता है? मानक विचलन होता है प्रसरण का वर्गमूल, और प्रसरण का वर्गमूल मतलब 771, 771 बाय 400 का वर्गमूल, that is the final answer. इस तरह से आपका यह प्रश्न जो है वो समाप्त होता हुआ। तो प्रश्न 10 के साथ प्रश्नावली चार दशमलव, देखो अपना सही है 25 और 199, ये भी सब करेक्ट है। तो इस तरह से प्रश्नावली 5.2 समाप्त होती हुई। यहां पर आपको एक बात ध्यान रखनी है कि आपको इन वीडियोस को www.magnetbrains.com पर जाकर देख लेना है, क्योंकि यहां से आपको वीडियो बड़ी आसानी से मिल जाएगा। जाइए सीबीएसई हिंदी माध्यम में कक्षा 11वीं का चयन कीजिए। जैसे ही कक्षा 11वीं का चयन करेंगे आपको यहां पर विषयवार एनसीईआरटी दिख जाएगी और उसमें आपको गणित विषय के साथ सारे चैप्टर्स दिख जाएंगे। जिस भी चैप्टर पे आप क्लिक करेंगे उसके सारे वीडियो आपके सामने खुल जाएंगे, मतलब उसके जितने भी वीडियो हैं उन सभी में वो चैप्टर खत्म हुआ है। जिस वीडियो पे क्लिक करेंगे वो वीडियो आपके सामने चलना शुरू हो जाएगा। इसके अलावा जैसे आप सभी विद्यार्थियों को पता है कि कक्षा 6 से लेकर 12वीं तक मैग्नेट ब्रेन्स और Magnet Brains Hindi आप सभी विद्यार्थियों को पूरी तरह से मुफ्त स्कूली शिक्षा प्रदान करते हैं। इसके लिए आपसे कोई भी चार्ज नहीं लिया जाता, ये पूरी तरह से फ्री प्लेटफॉर्म है, चाहे आप किसी भी राज्य या किसी भी बोर्ड से हो। तो बस आपको इस वीडियो को लाइक करना है, चैनल को शेयर करना है और सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं आप सभी से अगली कक्षा में। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।